हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? I am your teacher, your mentor, आपके फिजिक्स का, आपके नीट का हम सफर Jagjot sir. A very good morning to all of you. सुप्रभात, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। और I hope आप लोग प्रीवियस जितने भी लेक्चर्स हैं उनको अच्छे से रिवाइज कर चुके हो, क्योंकि बहुत ही जल्द आप लोगों का टेस्ट अनाउंस होने वाला है। पता है ना आपको, टेस्ट की डेट तो हमने ऑलरेडी बता ही रखी है, अनाउंस क्या होने वाला है वो तो हो ही चुका है, पता ही है अब आप लोगों का आपका टेस्ट कब है, ठीक है। और सिलेबस भी मैंने आप लोगों को कंफर्म करा दिया था, जो आपका सिलेबस होने वाला है इस टेस्ट का वो क्या है। तीन चैप्टर्स आपको करने हैं, थर्मोडायनामिक्स और थर्मल प्रॉपर्टीज के बारे में अगर हम डिस्कशन करें, और अगर हम ध्यान से देखें mechanical properties of mechanical properties of fluids, solids तो हो चुका है, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड्स, ठीक है। ये तीन लेक्चर्स, ये तीन चैप्टर, और कोई टॉपिक ऐड नहीं करा जाएगा। मैं आपको पहले ही बता देता हूं, कई बच्चे कंफ्यूज हैं कि सर आप बाद में ऐड मत कर देना, पिछली बार आपने कर दिया था। नहीं, मैंने ऑन टाइम पहले भी बता दिया था, अभी भी टाइम पे बता रहा हूं, और कुछ ऐड नहीं होने वाला भाई। ये तीन चैप्टर्स हैं, इन्हीं का टेस्ट देना, अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है। इसके अलावा आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे हो, इससे आपका रिवाइज भी हो रहा है। जो टेस्ट है उनको बहुत सीरियसली देना है। एक बच्चे ने कमेंट किया था कि सर पढ़ रहे हैं, चीजें समझ में आ रही हैं और क्वेश्चंस भी हो जाते हैं, पर जब थोड़ा सा टाइम आगे निकलता है ना तो हम पिछले चैप्टर्स फिर से भूल जाते हैं। बेटा ये ना बहुत जनरल सी बात है, ऐसा होता है क्योंकि अब आप आगे की चीजें बहुत ज्यादा इंटेंसिटी से पढ़ रहे हो, बहुत अच्छे से लर्न कर रहे हो, बहुत सारे लेक्चर्स भी हो रहे हैं, तो हो जाता है कि पीछे वाला थोड़ा थोड़ा ब्लर हो जाता है। इसलिए ये टेस्ट रखे जाते हैं ताकि आप पिछला वाला रिकैप ले सके, एक बार उसको पढ़ सके। प्रॉब्लम ये नहीं है कि आप थोड़ा थोड़ा भूल रहे हो, प्रॉब्लम वहां आती है जब आप रिवाइज करने बैठते हो और आपको याद नहीं आता। इसलिए मैंने आपको हमेशा हमेशा बोला है कि आप अपने हैंड रिटन नोट्स रखा करो। मैं आपको पढ़ाता हूं, लेक्चर्स के साथ साथ अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहा करो, ये बहुत जरूरी होता है बच्चे, ठीक है ना। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप लोगों को रिवीजन में बहुत ज्यादा, आ, सफलता मिलेगी, आपको बहुत आसानी से रिवाइज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप आसानी से रिवाइज कर भी पाओगे और आप लोगों के टेस्ट भी अच्छे जाएंगे। और मैक्सिमम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है आपको टेस्ट में। कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो आप कभी नहीं भूलते, आप उनको बार-बार मत पढ़ो, आप उन टॉपिक्स को दोबारा से देखो जो आप लोग बार-बार भूल रहे हो, आपको लगता है इन टॉपिक्स में आप ज्यादा स्ट्रगल करते हो, उसको स्टार मार्क कर दो कि सर मेरा ये टॉपिक थोड़ा सा वीक है तो मैं इसको आपसे समझता हूं, समझ में आ जाता है, बाद में भूल जाता हूं, तो उन टॉपिक्स को ही टेस्ट से पहले अच्छे से रिवाइज करना है, ठीक है। सो, आज हम लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन स्टार्ट कर रहे हैं। आज मैं आप लोगों को क्या-क्या पढ़ाऊंगा, सबसे पहले मैं आप लोगों को पीरियोडिक मोशन और ऑसिलेशंस का डिफरेंस समझाने वाला हूं। इसी के साथ साथ सिंपल हार्मोनिक मोशन का इंट्रो करेंगे। सिंपल हार्मोनिक मोशन स्पेशल है, क्या स्पेशलिटी है इसको डिस्कस करेंगे। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन एसएचएम के बारे में डिस्कशन करेंगे और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हम लोग करेंगे जैसा कि हम हर बार करते हैं। सो, बिना वक्त को बर्बाद किए जल्दी से मैं आप लोगों को लेके आता हूं सबसे पहले पीरियोडिक मोशन और ऑसिलेटरी मोशंस के वो डिफरेंस में, वो सिमिलैरिटीज में जो हमें चर्चा करनी है, डिस्कशन करना है।
देखो पीरियोडिक आप नाम में ही दे सकते हो, यहाँ पीरियोडिक लिखा है, मतलब एक पीरियड के बाद ये रिपीट करता है। तो ये क्या करता है, रिपीट होता है, जो अपने आप को रिपीट करे, है ना, रिपीट करे एक फिक्स टाइम के बाद, रिपीट आफ्टर फिक्स्ड टाइम। तो आप बोलोगे एक फिक्स टाइम के बाद अपने आप को रिपीट करे, रिपीटेशन में आए, ऐसे फंक्शन को आप पीरियोडिक फंक्शन कहते हो, ऐसे इवेंट्स को आप पीरियोडिक इवेंट्स कहते हो। ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। ये बात समझ में आती है आप लोगों को? ओके, अब आप कहोगे सर कोई एग्जाम्पल दो। देखो मैं एक ऐसा एग्जाम्पल दूँगा जो आप लोग रोज करते हो, जो अभी भी आप कर रहे हो, वो है मेरा लेक्चर अटेंड। बाकी टीचर्स का भी करते हो, मेरा भी करते हो। तो आप देखते हो मंडे से लेके सैटरडे तक जगजोत सर का लेक्चर लाइव होता है। कितने बजे होता है बताओ मुझे, कितने बजे लेता हूं मैं? हाँ sir nine A M. Sir Monday, फिर ट्यूसडे और फिर वेंसडे, यस यस, उसके बाद थर्सडे, फ्राइडे, सो ऑन, पूरे हफ्ते ऐसे ही चलता है सैटरडे तक। कितने बजे? नाइन बजे, नाइन ए एम पे होता है सर। ये भी नाइन ए एम सर, वेंसडे को भी आपका नाइन ए एम होता है। टाइम तो मेरा सेम रहता है, किसी दिन कुछ अलग हो जाए तो अलग बात है, बट नाइन ए एम ही रहता है मेरा जनरल, <coughs> ठीक है। सो आप कहोगे कि हाँ सर नाइन ए एम रहता है। सो कितनी देर के बाद मेरा लेक्चर रिपीट होता है? आज मंडे को नाइन बजे हुआ, फिर ट्यूसडे को नाइन हुआ, फिर वेंसडे को नाइन हुआ। हाँ सर एक फिक्स टाइम के बाद तो आता है आपका, चौबीस घंटे बाद आता है, है ना, पूरे एक दिन बाद आपका लेक्चर रिपीट होता है, रोज रिपीट होता है। सो जो एक फिक्स टाइम है जिसके बाद ये रिपीट होता है, हमने बोला था ना आफ्टर अ फिक्स टाइम, जिस फिक्स टाइम के बाद ये रिपीट होता है, इसी फिक्स टाइम को हम बोलते हैं टाइम इंटरवल। क्या बोलते हैं बोलो? Time interval. Time interval की डेफिनेशन क्या बोलो? एक टाइम जिसके, जिसके बाद चीज अपने आप को रिपीट करे, जिसके पास रिपीटेशन होना स्टार्ट होता है, उसको हम टाइम इंटरवल कहते हैं। और मेरे लेक्चर के रिपीटेशन होने का टाइम है 24 आवर, तो ये मेरा टाइम इंटरवल हो गया, है ना। बढ़िया परफेक्ट एग्जांपल, अगर आप ध्यान से देखोगे पीरियोडिक मोशन का एकदम अच्छा सा मजेदार एग्जांपल है। इसके अलावा हम कह सकते हैं चलो सर हम खाली बैठे हैं, जब हमें पढ़ाई करने का मौका मन नहीं कर रहा होता ना, है ना, तो हम छत पे भी देखते हैं तो वो भी बहुत इंटरेस्टिंग चीजें नजर आती हैं। छत पे घूमता हुआ पंखा भी बहुत अच्छा लगता है हमें, उसको देखते देखते हम बहुत सारा टाइम बर्बाद कर देते हैं, होता है ना। जब एग्जाम पास होता है ना तो आपको हर चीज इंटरेस्टिंग लगती है, है ना। दीवार पे बैठी मक्खी भी आपको इंटरेस्टिंग लगती है, छिपकलियां भी अच्छा, अच्छा लगती है, अरे उसको देखो कितनी अच्छी है, है ना, होता है ना। तो ये तभी होता है जब हमारा दिमाग डेविएट होने की कोशिश कर रहा होता है। वैसे ही एक बच्चा है, उसने कहा कि सर मैं ना पंखा देख रहा था, पंखा बहुत स्लो चल रहा था, हमारे घर का एक नंबर पे मैंने पंखा चलाया था, सर्दियों के दिनों में पंखे तो ऐसे चलते नहीं है, ठीक है, बट मान लो उसने कहा कि हाँ सर पंखा चल रहा था, पंखे पे ना सर यहाँ ना पंखे पे एक मच्छर बैठा हुआ था, मैं इसको देख रहा था, पंखे पे क्या बैठा था, एक मच्छर, है ना, एक मस्किटो बैठा था पंखे पे, और पंखा घूम रहा था आराम से, धीरे धीरे घूम रहा था कांस्टेंट स्पीड से, यानी कि किससे घूम रहा था, कांस्टेंट स्पीड से, और सर्कल में घूमेगा तो आप बोलोगे कांस्टेंट ओमेगा से घूम रहा था। तो सर हम मच्छर को देख रहे थे, मच्छर एक फिक्स टाइम के बाद यहां पहुँच जाता था, यानी कि मच्छर कैसे मोशन में बोलो, सर्कुलर मोशन में। कैसे मोशन में, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ये मच्छर है, मच्छर भी सर्कुलर मोशन कर रहा है।
यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है ना, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। तो ऐसे केस में जो ये मच्छर है घूम के फिर यहाँ आ जाता है एक फिक्स टाइम के बाद, तो आप कहोगे अच्छा जितना टाइम उसको यहाँ से आके यहाँ आने में लगता है इसी को हम बोलेंगे इसका टाइम इंटरवल। तो क्या ये भी एक पीरियोडिक इवेंट हो गया? क्या यहाँ भी पीरियोडिक चीज हो रही है? क्या यहाँ भी आपको कुछ पीरियोडिक होता हुआ नजर आ रहा है? एक फिक्स, फिक्स टाइम के बाद मच्छर दोबारा एक जगह पे पहुँच जाता है, तो आप कहोगे सर ये भी पीरियोडिक है। यानी कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में अगर आप कोई पॉइंट कंसीडर करते हो वो पूरा सर्कल एक फिक्स टाइम के बाद कंप्लीट करता है, तो ये भी हमारा पीरियोडिक मोशन का एग्जाम्पल है। बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं पीरियोडिक मोशन के, उनमें से बस मैंने कुछ गिनती के दो एग्जाम्पल्स बोले, आप खुद भी कमेंट्स में लिख सकते हो, मैं पढ़ूँगा बाद में चेक करूँगा कौन क्या एग्जाम्पल दे रहा है पीरियोडिक मोशन के, ठीक है ना। बात समझ में आई अच्छी तरीके से? ओके चलो इसके बाद अगर हम बात करें, चलो सर पीरियोडिक मोशन थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया। इसके अलावा सर ऑसिलेटरी क्या होते हैं? ऑसिलेशन में कुछ फर्क होता है क्या? ऑसिलेटरी क्या होता है? ऑसिलेटरी ये है बच्चे, जैसे मैं यहाँ खड़ा हूं, ठीक है ना, मैंने एक कदम लेफ्ट साइड लिया, फिर वापस अपनी जगह पे आया, अब एक कदम राइट साइड लिया और वापस फिर अपनी जगह पे आया। इसको बोलते हैं टू एंड फ्रो मोशन, यानी अपनी जगह से इधर जाना उधर जाना, इधर उधर वाला है ना, इधर गया वापस आया, उधर गया वापस आया। कैसा मोशन हुआ? टू एंड फ्रो मोशन। कैसा मोशन हुआ बोलो? टू एंड फ्रो मोशन। यानी कि आपने कहा अच्छा हाँ जगजोत सर यहाँ खड़े थे, अपनी जगह से एक कदम उन्होंने यहाँ बढ़ाया और फिर एक कदम उन्होंने अपना यहाँ बढ़ाया, यानी कि वो पहले जगजोत सर इधर गए फिर वापस आए, फिर इधर गए और वापस आए, ऐसे गए और ऐसे गए, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे गए। तो यहाँ से गया इधर, फिर वापस आया, फिर इधर, फिर वापस आया। कैसा मोशन हुआ ये? ये कैसा मोशन हुआ? ऑसिलेटरी, यानी कि एक पोजीशन से आगे पीछे जाने वाले मोशन को हम ऑसिलेशन कहते हैं, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हो to and fro. To and fro का मतलब आगे पीछे जाना एक लोकेशन से। ये मेरी फिक्स्ड पोजीशन है, इसी पोजीशन से मैं आगे पीछे जा रहा हूं। इस फिक्स पोजीशन को आप मीन पोजीशन भी बोलते हो। जनरली इस पोजीशन को आप मीन या फिर आप इसको इक्विलिब्रियम भी कहते हो, है ना। बट अभी इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे, बट हम थोड़ा सा लिख लेते हैं, ठीक है। इसी पोजीशन के अबाउट आप ऑसिलेट कर रहे हो, आगे पीछे जा रहे हो। जितना मैक्सिमम दूरी आप कवर करते हो इसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड। कितना मैक्सिमम जा रहे हो, जो मैक्सिमम डिस्टेंस आप कवर कर रहे हो यहाँ, जितना भी आपका मैक्सिमम डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, इसी को आप क्या बोलते हो? एम्पलीट्यूड। इसी को क्या बोला जाता है? जल्दी से रिपीट करो मेरे साथ साथ, क्या बोलते हो? एम्पलीट्यूड बोलते हैं सर, ठीक है ना। ओके, सो ये हमारा टू एंड फ्रो मोशन हो गया, ठीक है ना। अब मुझे एक बात बताओ, क्या यहाँ से यहाँ गया फिर वापस आया फिर पीछे गया और यहाँ आया, क्या इसी को एक ऑसिलेशन कहते हैं? हाँ, इसी को क्या बोलते हैं? एक ऑसिलेशन कहते हैं। यहाँ से शुरू किया, आगे गया, फिर पीछे आया, फिर इधर गया, फिर वापस आया, एक ऑसिलेशन हो गया। एक ऑसिलेशन के टाइम को टाइम पीरियड कहते हैं। तो टाइम of one oscillation, time of one oscillation, इसी को हम क्या बोलेंगे, एक ऑसिलेशन के टाइम को यहाँ क्या बोला जाएगा, टाइम पीरियड। पर एक चीज अगर ध्यान से देखोगे आप कहोगे सर ये पीरियोडिक थोड़ा ना, ये तो ऑसिलेशन है। बट हाँ, इसका मतलब ऑसिलेशन भी पीरियोडिक होता है, यानी कि ऑसिलेटरी मोशंस कैसे होते हैं बोलो? हाँ सर, ऑसिलेटरी मोशंस पीरियोडिक होते हैं, वो एक टाइम के बाद अपने आप को रिपीट करते हैं, अपने आप को दोहराते हैं दोबारा से। और एग्जाम्पल्स लो, आप पेंडुलम को देख सकते हो, है ना। एक काम करो, आप पेंडुलम को देख लो। चलो आप पेंडुलम को देख सकते हो। पेंडुलम जानते हो ना क्या होता है, है ना। इस तरीके से एक रस्सी से या धागे से आप एक ऑब्जेक्ट को बांधते हो और इसको ऑसिलेट कराते हो ऐसे ऐसे, तो आप देखते हो ये कभी यहाँ जाता है फिर यहाँ जाता है, तो इस तरीके से ये टू एंड फ्रो मोशन होता है। इसको हम क्या बोलते हैं, पेंडुलम का क्या हो रहा है बच्चे, यहाँ से हम बोलते हैं ये पेंडुलम का क्या हो रहा है, ऑसिलेशन हो रहा है। ये पेंडुलम का क्या हो रहा है बोलो, ऑसिलेशन होता है। This is the oscillation of a pendulum. क्या ये बात अच्छे से समझ में आती है आपको? कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए, बहुत सिंपल है। तो आप देख रहे हो ये मेरी मीन पोजीशन हो गई, इस केस में ये क्या हो गई, मेरी मीन पोजीशन हो गई। इसी पोजीशन के अबाउट आप टू एंड फ्रो कर रहे हो, आगे जा रहे हो पीछे जा रहे हो, टू एंड फ्रो मोशन आप कर रहे हो, इसी को आप ऑसिलेशन भी कह सकते हो। इसके अलावा क्या होता है, वाइब्रेशंस। जैसे आप क्या करते हो, आप एक स्केल को पकड़ लो, है ना, लोहे का एक स्केल ले लो, है ना, एक लोहे के स्केल को ऐसे पकड़ो और आप यहाँ से इसको फिक्स कर दो। मान लो टेबल पे रखा हुआ है आपने, ऐसे इसको टेबल पे रखा हुआ है और फिर इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाओ तो आप देखोगे ऐसे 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 वाइब्रेट करता है। करा कभी ऐसे, है ना, खेलते हो ना ऐसे लोहे के स्केल को ऐसे पकड़ के, है ना, आपने आयरन का या स्टील का स्केल ले लिया and then it starts oscillating like this and this. तो आप कहोगे हाँ सर ये कभी इधर जाता है फिर इधर जाता है, बट बहुत फास्ट होता है। बट आप कहते हो सर हम इसको वाइब्रेशंस कहते हैं या ऑसिलेशंस, इसको क्या बोलते हैं जो स्केल ऐसे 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 कर रहा है, इसको क्या बोलते हैं, वाइब्रेशंस या ऑसिलेशंस? आपको क्या लगता है इसको हम क्या बोलते हैं? आप जनरली इसको वाइब्रेशंस कहते हो। आप कहते हो सर ये तो कुछ वाइब्रेशंस है ना, है ना, ये कैसा है, कुछ वाइब्रेशंस है क्या, ये ऑसिलेशन ही होता है? हाँ, वाइब्रेशंस को भी ऑसिलेशन ही कहते हैं। जो ये वाइब्रेट कर रहा है ऐसे ऐसे, इसको ऑसिलेशन ही कहते हैं। फास्ट वाइब्रेशन जो ऑसिलेशंस है ना, अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप उसको बहुत फास्ट करोगे तो वाइब्रेशंस कहलाएँगे। जो बहुत फास्ट ऑसिलेशंस है, बहुत जल्दी जल्दी देखो ऐसे ऐसे हाथ को हिला रहा हूं तो आप कहोगे सर ये क्या है मेरा, अगर हाथ को ऐसे हिला रहा हूं तो आप कहोगे सर ये ऑसिलेशन है। तेज तेज करूँगा तो भी ऑसिलेशन है, फास्ट ऑसिलेशन है। उसी को आप बहुत ज्यादा तेज करोगे तो उसको वाइब्रेशन कहते हैं। जैसे आप देखते हो मच्छर के पंख ऐसे फड़फड़ाते हैं, ऐसे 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 ऐसे, कान में आवाज आती है ना, हम्म, आती है ना, आती है ना, तंग करती है ना आवाज कान में, बड़ा मुझे तो बहुत गुस्सा आता है जब कान में ऐसे होते हैं, कहाँ से आ गया ये मच्छर, पूरी नींद खराब कर दिया, है ना। तो वो जो उसके पंख होते हैं ना ऐसे ऐसे ते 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 वाइब्रेट कर रहे होते हैं, वो भी क्या कर रहे होते हैं, ऑसिलेशन कर रहे होते हैं, वो भी क्या कर रहे होते हैं, ऑसिलेशन। बात समझ में आती है अच्छे से, क्लियर है ना। एक परिंदा उड़ता है, वो अपने पंखों को ऑसिलेट करता है ऐसे ऐसे ऐसे, अब तो तुम्हें समझ में आ गया होगा। बट एक अगर आप ध्यान से देखो, एक इंपॉर्टेंट बात हमें यह समझ में आती है कि जितने भी आप लोगों के यहाँ ऑसिलेशंस हो रहे हैं वो सारे पीरियोडिक हैं। यानी कि आप कह सकते हो कि सर ऑसिलेशंस कैसे होते हैं बोलो, ऑसिलेशंस कैसे होते हैं बोलो, they are periodic. कैसे होते हैं बोलो, दे आर पीरियोडिक, राइट, है ना। तो वो कैसे होते हैं, पीरियोडिक होते हैं। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑसिलेशंस पीरियोडिक हैं, बट जितने भी पीरियोडिक मोशन है वो ऑसिलेशंस नहीं है, क्योंकि आप इस इवेंट को जो मैंने बताया आप इसको ऑसिलेशंस थोड़ा ना कह सकते हो, या फिर सर्कुलर मोशन को आप ऑसिलेशंस थोड़ा ना कह सकते हो, ये ऑसिलेशंस नहीं है। तो आप कह सकते हो ऑसिलेशंस आर पीरियोडिक, बट आप ये भी तो कह सकते हो but all periodic are not oscillation. तो जितने भी पीरियोडिक हैं दे आर नॉट ऑसिलेशन, सारे, कुछ हो सकते हैं कुछ नहीं भी, है ना, दे आर नॉट ऑसिलेशंस। तो ये आप समझ जाना ध्यान से। कभी-कभी एक नंबर का सस्ता सा सवाल कहूँगा, बहुत छोटा सा बच्चों वाला सवाल है ये, ये आ जाता है तो ये आपको याद होना चाहिए। तो बिल्कुल मेहनत बर्बाद नहीं होनी चाहिए। जितना मैंने यहाँ स्लाइड पे पढ़ाया इस पर जो भी आएगा एग्जाम में आप जवाब कर सकते हो। ऑसिलेशन और पीरियोडिक मोशन से अगर कोई सवाल आता है तो आप इसको बिल्कुल सही से बता सकते हो। अब हम चर्चा करेंगे कि सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशंस अलग कैसे हैं। सिंपल हार्मोनिक मोशन भी ऑसिलेशन ही है। आप कहोगे सर क्या ये भी ऑसिलेशन है? मैं कहूँगा हाँ, सिंपल हार्मोनिक मोशन भी ऑसिलेशन है। फिर आप कहोगे सर ये ऑसिलेशन में क्या खासियत है? मैं कहूँगा बिल्कुल ये स्पेशल ऑसिलेशन है। तुमने अगर खासियत की बात की है तो मैं बिल्कुल बोलूँगा ये स्पेशल ऑसिलेशन है। क्या स्पेशल है सर इसमें, ये क्या मतलब हुआ, ये स्पेशल ऑसिलेशन क्यों है, है ना, ये स्पेशल ऑसिलेशंस क्यों है? ये इसलिए स्पेशल ऑसिलेशन है क्योंकि अभी जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, जैसे कि मैं आगे पीछे जा रहा हूं, है ना, तो मुझे वापस आने में जो टाइम लगता है टाइम पीरियड है। यहां से चालू किया, यहां पहुंचा, फिर वापस आया, फिर पीछे गया, फिर वापस यहां आया, इसको एक टाइम पीरियड कहते हैं। आगे वापस पीछे वापस, एक टाइम पीरियड। अगर मैं ज्यादा दूरी तक जाऊं, यानी कि अब मैं थोड़ा और दूर तक जाता हूं, पहले मैं यहां तक जाता था, मैंने कहा नहीं अब तो मैं यहां तक जाऊंगा, और दूर तक जाऊं, फिर वापस आऊं, फिर यहां तक जाऊं, फिर वापस आऊं। अगर मैं अपना एम्पलीट्यूड बढ़ा दूं तो आपको नहीं लगता कि टाइम ज्यादा लगेगा? पहले मैं एक कदम यहां रखता था, फिर वापस आता था, फिर एक कदम यहां रखता था और फिर वापस आता था, है ना, तो कुछ टाइम लगता था जिसको आप टाइम पीरियड कहते थे। अब मैं क्या करूंगा, दो कदम यहां रखता हूं, वापस आता हूं, फिर दो कदम यहां रखता हूं और फिर वापस आता हूं। तो ऐसे केस में आप कहोगे सर आप ज्यादा दूर जा रहे हो और यहां भी ज्यादा दूर जा रहे हो, तो डेफिनेटली आपको टाइम ज्यादा लगेगा, लगता है ना। ऐसे आप कह सकते हो कि टाइम पीरियड एम्पलीट्यूड से डिपेंड कर रहा है, कि आप बोलोगे टाइम पीरियड एम्पलीट्यूड पर डिपेंड कर रहा है, जितना ज्यादा आप दूर जाओगे, जितना ज्यादा आप एम्पलीट्यूड करोगे, उतना टाइम आपको ज्यादा लगेगा। ऐसा आपको लगता है, ऐसा ऑसिलेशन में होता भी है, पर हर ऑसिलेशन में ऐसा नहीं होता। बहुत सारे ऑसिलेशंस में ऐसा ही होगा। जैसे आप एक पेंडुलम ले लो, पेंडुलम भी ऑसिलेट कर रहा है, आप कहोगे सर इसको अगर मैं बहुत दूर ले जाऊंगा तो इसको ज्यादा टाइम लगेगा वापस आने में। पेंडुलम में भी अगर आप ध्यान से देखो, आप यहां से स्टार्ट कर रहे हो, मान लो आप इधर गए, इधर गए, वापस आए, ये एक ऑसिलेशन है। अगर आप ज्यादा दूर ले गए तो आप कहोगे ज्यादा टाइम लगेगा, और आप देखोगे होगा भी ऐसा।
तो इसका मतलब है टाइम पीरियड एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है generally. But simple harmonic motion तो स्पेशल वाले ऑसिलेशन है ना, इनमें स्पेशलिटी यही है कि आपका जो टाइम पीरियड है वो एम्पलीट्यूड पे डिपेंड नहीं करता, उससे फर्क नहीं पड़ता आप कितनी दूर तक जा रहे हो। अगर आप छोटा डिस्टेंस कवर करोगे, आप एक कदम यहाँ एक कदम यहाँ रखोगे तो भी उतना टाइम लगेगा, दस कदम वहाँ रखोगे दस कदम यहाँ रखोगे तो भी। आप कहोगे सर ये तो बहुत अल-, अलग सी बात है, ऐसा कैसे हो सकता है, एम्पलीट्यूड बढ़ाने से क्या टाइम पीरियड चेंज नहीं करेगा? नहीं करेगा, तभी तो इसको स्पेशल ऑसिलेशन कह रहे हैं, इसलिए इसको सिंपल हार्मोनिक मोशन कह रहे हैं। अब हमें बहुत बारीकी से इसके सारे पॉइंट्स, क्योंकि हम बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है कि मैं, मैं बहुत सारे लेक्चर्स लेने वाला हूं इसमें, नहीं, मैं आपको वही चीजें बताऊंगा जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो दिमाग में फिक्स होना चाहिए। जैसे आप कहते हो ना सर भूल जाते हैं, तो सिर्फ यही चीजें आपको पढ़ के जानी है एग्जाम के लिए, ताकि एकदम दिमाग की बत्ती जल जाए, ठीक है। सो सबसे पहले हम यहाँ बीच में रख देते हैं एस एच एम को। एस एच एम का मतलब, एस एच एम शॉर्ट फॉर्म है किसकी, simple harmonic motion, S H M, simple harmonic motion है ना, ये शॉर्ट फॉर्म हो गई, ठीक है ना, सिंपल हार्मोनिक मोशन। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात अभी हमने देखा, यहां जो मेरा टाइम पीरियड है, आप लिख सकते हो, यहां जो मेरा टाइम पीरियड है वो किस पे डिपेंड नहीं करता, वो एम्पलीट्यूड पर डिपेंड नहीं करता, यानी कि इंडिपेंडेंट ऑफ एम्पलीट्यूड है, वो एम्पलीट्यूड पर डिपेंड नहीं करेगा। लिख सकते हो ना, वो एम्पलीट्यूड पर डिपेंड नहीं करेगा। आया समझ में? वो एम्पलीट्यूड पर डिपेंड नहीं करेगा। तो ये आपको समझ में आ गया, अच्छा आपका जो टाइम पीरियड है वो एम्पलीट्यूड पर डिपेंड नहीं करेगा, ये एसएचएम की खासियत है, ठीक है ना। और, और क्या जरूरी बातें हैं सर, क्या हमें और कुछ जरूरी बातें सीखने को मिलेंगी? बिल्कुल बिल्कुल, सारे पॉइंट्स मैं यहीं आपको एकदम फ्लो चार्ट बना दूंगा, अच्छा सा आपको माइंड मैपिंग करा दूंगा ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है ना। पहली खासियत ये हो गई एसएचएम की, ठीक है ना, सिंपल सी बात। इसके अलावा एक दो एग्जाम्पल देते हैं ताकि हमें समझ में आए कि एसएचएम दिखते कैसे, कौन कौन से एग्जाम्पल्स में हमें एसएचएम नजर आता है। जैसे कि मैं सबसे पहले आपको स्प्रिंग मास सिस्टम की बात करूं, यहां मैं आपको स्प्रिंग मास सिस्टम दिखा रहा हूं, मैं यहां लिख देता हूं, ये जो मैं बना रहा हूं ये क्या है मेरा स्प्रिंग, और उसके साथ एक लगाया गया है मास। मैंने आपको वर्क पावर एनर्जी में, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में बहुत बार स्प्रिंग मास सिस्टम पढ़ाया है। इसमें आप लोगों को याद रखना है कि ये हमारा स्प्रिंग है, ये क्या अपना स्प्रिंग है, इसके साथ मास लगा है, तो हम स्प्रिंग मास सिस्टम को हम हमेशा क्या मानेंगे, ये एसएचएम का एग्जाम्पल मानेंगे। याद रखना, स्प्रिंग मास सिस्टम हमेशा एसएचएम का एग्जाम्पल मानेंगे। हम कहेंगे ये ऑब्जेक्ट यहां से लेके यहां तक, भाई यहां से लेके यहां तक जा रहा है ना, इस पोजीशन को जहां से ऑब्जेक्ट स्टार्ट करता है, जो आपकी नेचुरल लेंथ है स्प्रिंग की, यहां आप इसको बोलते हो, यहां नेट फोर्स आप कहते हो सर जीरो होते हैं, इसको आप क्या बोलते हो, इक्विलिब्रियम, यानी कि इसको बोलते हो x is equals to zero, जिसको आप बोलते हो इक्विलिब्रियम। तो आप मैक्सिमम कहां तक जा रहे हो बोलो, x is equals to A तक, और यहां कहां तक जा रहे हो बोलो, X is equals to minus A तक। तो ये जो हमारा एग्जाम्पल है स्प्रिंग मास सिस्टम वाला, ये एसएचएम के अंडर आता है। अभी इसको हम डेप्थ में अच्छे से डिस्कशन करेंगे। और कोई एग्जाम्पल है सर एसएचएम का? बिल्कुल एग्जाम्पल है। अगर हम ध्यान से देखेंगे, हम पेंडुलम वाले केस को भी एसएचएम ले सकते हैं। फिर आप कहोगे सर अभी तो पेंडुलम में आपने देखा था हम दूर जाएँगे तो फिर हमारा टाइम पीरियड अलग आएगा। हाँ, पेंडुलम को एसएचएम ले सकते हो, बट फॉर शॉर्ट ऑसिलेशन, छोटे ऑसिलेशन, स्मॉल ऑसिलेशन मुझे कहना चाहिए, है ना। मान लो ये पेंडुलम, ये थीटा एंगल यहाँ जा रहा है, थीटा एंगल यहाँ जा रहा है, ये ऑसिलेशन छोटे होने चाहिए। कैसे होने चाहिए? स्मॉल ऑसिलेशन, यानी थीटा भी कैसा होना चाहिए? छोटा होना चाहिए। स्मॉल ऑसिलेशंस के लिए आप कह सकते हो, फॉर स्मॉल ऑसिलेशन, सिर्फ छोटे ऑसिलेशन के लिए, यानी ये एंगल ज्यादा नहीं होना चाहिए, थीटा ऑलमोस्ट आप कह सकते हो 4 डिग्री से कम होना चाहिए, less than equals to 4 degree पे, या फिर इससे भी कम हो तो अच्छा है, है ना। तो इतने कम एंगल पे आप कह सकते हो जो आपका ऑसिलेशन होता है ये हमारा कैसा होता है? सिंपल हार्मोनिक, ठीक है ना, याद रखेंगे। पेंडुलम हमेशा सिंपल हार्मोनिक मोशन में नहीं होता, स्मॉल ऑसिलेशन के लिए होता है, अपने को ये बात याद रखनी है। और क्या खासियत है सर सिंपल हार्मोनिक मोशन में, हमें और क्या याद रखना है? अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ हमेशा एक रीस्टोरिंग फोर्स होगा जो ऑब्जेक्ट को हमेशा इक्विलिब्रियम की तरफ खींचेगा। अगर मैं इक्विलिब्रियम से लेफ्ट जा रहा हूं तो इक्विलिब्रियम वाला जो इक्विलिब्रियम की तरफ ना एक फोर्स लगेगा, वो मेरे को अपनी तरफ खींचेगा। इक्विलिब्रियम वाला उसको कहेगा वापस आ मेरे पास। मान लो इक्विलिब्रियम आपका घर है, आप घर से जितना मर्जी दूर चले जाओ वापस तो घर ही आओगे ना, है ना, वही वाली बात है। तो इक्विलिब्रियम उसका घर है, आप इक्विलिब्रियम से दूर जाते हो तो आपको फोर्स लगाता है दोबारा इक्विलिब्रियम की तरफ, तो इसको रिस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं। तो हमेशा यहाँ एक रिस्टोरिंग फोर्स होगा और F is equals to minus C X, ये इक्वेशन फॉलो करेगा। C कुछ कांस्टेंट है, स्प्रिंग मास सिस्टम में आप इसको K कह देते हो, बट पेंडुलम के केस में तो इसको K नहीं कह सकते, और बहुत सारे एसएचएम के एग्जांपल है वहां तो इसको K नहीं कह सकते, इसलिए मैंने कुछ C लिखा है। तो यहाँ आप लिख सकते हो, अच्छा यहाँ C कुछ सर ने कांस्टेंट माना है, वो हर एक क्वेश्चन में अलग-अलग आएगा, वो हम निकाल लेंगे, उसमें डरना नहीं है अपने को, ठीक है ना। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, इनके बीच में जो आपको एंगल नजर आ रहा है वो 180 डिग्री का होगा, ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल होंगे, है ना। ये नेगेटिव साइन क्या बता रहा है कि ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल मतलब अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। एक जा रहा है ईस्ट तो दूसरा जाएगा वेस्ट, एक जा रहा है नॉर्थ तो दूसरा लगेगा साउथ, है ना। तो ये अपने को याद रखना है। और क्या याद रखना है, यहीं से अगर मैं एक्सेलरेशन निकालूं, है ना, एक्सेलरेशन निकालूं तो एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा, क्योंकि मास इंटू एक्सेलरेशन हो जाएगा माइनस सी एक्स, तो आप लिख सकते हो सर हमारा एक्सेलरेशन हो जाएगा कितना, minus C by M into X. कितना आ जाएगा बोलो, minus C by M multiply by X, ये अपना क्या आ जाएगा बोलो, एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो ये अपने एक्सेलरेशन को याद रखना है। तो ये अपने कुछ इक्वेशन है, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको याद रखना है, ठीक है ना। ये अच्छे से आप लोगों को याद रखना चाहिए। और इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई जब आप करते हो ना बच्चे, तो आप देखना कई बार क्वेश्चन ये भी आ सकता है सिंपली आप एक्सेलरेशन को d square x by d t square भी लिखते हो, d square x by d t square लिखते हो ना एक्सेलरेशन को, माइनस और c by m को आप कुछ कांस्टेंट मान लेते हो ओमेगा स्क्वायर और इसको बोल देते हो x, है ना। तो यहाँ से आपने देखा आपको क्या किया मैंने, यहाँ से जो मेरा c by M है ये एक पॉजिटिव कांस्टेंट है, c constant था, मास कांस्टेंट था, ये दोनों पॉजिटिव हैं, तो c by M को ही हम यहाँ ओमेगा स्क्वायर कहते हैं और यही एक तरीके से हम बोलेंगे हमारी एंगुलर फ्रीक्वेंसी। ऑसिलेशन की कौन सी फ्रीक्वेंसी? एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तो ये अपनी एंगुलर फ्रीक्वेंसी हो जाया करेगी। हर बार इसको हम अपनी एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोलेंगे। अब डिपेंड करता है सी क्या है, है ना, जो भी आपका सी आएगा उस पर डिपेंड करेगा आपकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी कितनी आ रही है। और क्या याद रखना है सर, और क्या क्या बातें याद रखनी है सर? हाँ, और इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, अपना जो टाइम पीरियड होगा, है ना, वो कितना होगा? टाइम पीरियड होगा टू पाई बाय ओमेगा। अच्छा, हम टाइम पीरियड भी निकाल सकते हैं, और एक फ्रीक्वेंसी होती है वन बाय टाइम पीरियड, यानी कि ओमेगा से भी निकाल सकते हो फ्रीक्वेंसी, टाइम पीरियड से भी निकाल सकते हो। ये अपने टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला। ये कौन सी है? सिर्फ फ्रीक्वेंसी है, इसको सिर्फ आप फ्रीक्वेंसी कहोगे, है ना, इसको बोलोगे क्या? हाँ सर ये फ्रीक्वेंसी है। तो सर ओमेगा क्या था? वो एंगुलर फ्रीक्वेंसी थी, है ना। दोनों में रिश्ता है भाई। ओमेगा को भी आप ऐसे लिख सकते हो, आप चाहो तो ओमेगा को भी लिख सकते हो टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी। याद रखना बच्चे, ऐसे भी इन दोनों को आपस में लिखा जा सकता है। और कुछ इंपॉर्टेंट है सर? हाँ भाई, अभी और भी चीजें इंपॉर्टेंट है। और क्या इंपॉर्टेंट है इसमें? इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ से एक x का सॉल्यूशन आएगा, जो भी आपकी इक्वेशन बन रही है, ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन मैथ्स की इक्वेशन है। अब इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इंटीग्रेट इंटीग्रेट करने की जरूरत नहीं है, हमें डायरेक्टली याद रखना है। इस इक्वेशन को जब सॉल्व करते हैं तो यहाँ से आता है x is equals to A sine omega t plus phi, ये इसका सॉल्यूशन होता है। तो x की कुछ ऐसी वैल्यू आती है, ये तो आपने पढ़ी होगी एस एच एम में, है ना। X का मतलब है जितना डिस्प्लेसमेंट आप कर रहे हो, अपनी पोजीशन से जितना आगे पीछे डिस्प्लेस कर रहे हो, वो आपका x है, है ना। वो वक्त के साथ बदलता जा रहा है, उसकी इक्वेशन टाइम के साथ ये है। यहाँ जो आपके अंदर ये एंगल बना है, अगर आप ध्यान से देखो, ये जो टोटल एंगल आपको नजर आ रहा है, इस टोटल एंगल को आप बोलते हो फेज। इस टोटल एंगल को क्या बोलते हो? फेज बोलते हो। ओमेगा टी प्लस फाई, ये क्या है हमारा फेज है। और अगर आप कहो कि सर जो फेज है अगर उसको t is equal to zero पे निकाले, मतलब शुरुआत में फेज क्या था, है ना, इसको हम बोलते हैं इनिशियल फेज। इनिशियल फेज का मतलब है कि आपको क्या रखना है, बोलो टाइम को जीरो डालना है। आप टाइम को जीरो डालो तो इनिशियल फेज कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो आपका फेज सिर्फ फाइव बचेगा, एंगल सिर्फ फाइव बचेगा, इसलिए इसको इनिशियल फेज बोलते हैं। ए तो मैंने आपको बता ही दिया था, ए क्या होता है, जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी कि आप इसको क्या बोलते हो, एम्पलीट्यूड। तो ये अपना फ्लो चार्ट अच्छे से तैयार हो गया, आप अच्छे से देख सकते हो। ये एस एच एम का फ्लो चार्ट हो गया। कुछ कुछ बातें अभी और भी आएँगी आगे, ये खत्म नहीं हुआ है, ये सबसे पहला पॉइंट है जो आपको याद रखना है कि भैया ये एसएचएम में चलता है भाई, ये अपने को याद रखना है, ये बातें अपने को भूलने वाली नहीं है, इसको अपने को भुलाना नहीं है। एसएचएम पढ़ रहे हैं, यहीं से इस फ्लो चार्ट से चीजें समझ में आ जाएँगी। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं एसएचएम में। अगर हम अब ध्यान से देखें, सबसे पहले मैं आपको स्प्रिंग मास सिस्टम के बारे में बताता हूं। और स्प्रिंग मास सिस्टम में भी सबसे पहले हम पढ़ेंगे हॉरिजॉन्टल सिस्टम, मतलब हॉरिजॉन्टल स्प्रिंग मास सिस्टम की हम चर्चा करेंगे। हॉरिजॉन्टल स्प्रिंग मास सिस्टम का क्या मतलब हुआ कि भाई मान लो ये एक दीवार है, ये हमारा फ्लोर है, यहां से हमने एक स्प्रिंग लगाया हुआ है, है ना, ये मेरा कुछ स्प्रिंग लगा हुआ है। अभी स्प्रिंग ना खिंचा है ना दबा है, ना कॉम्प्रेशन है ना एक्सपेंशन है। जो ये मास है वो स्प्रिंग का नहीं होता, वो इस ऑब्जेक्ट का होता है। स्प्रिंग का तो हम कोई मास लेते ही नहीं है, आइडियल स्प्रिंग लेते हैं, बिल्कुल बढ़िया वाला जिसका कोई मास ही नहीं, और है तो इतना कम है कि इसके सामने तो कुछ नहीं है बेटा, कुछ नहीं, ठीक है। सो आप कहोगे सर ये हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम है, इसको हम क्या बोलते हैं जल्दी से बताओ। इसको हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम। क्या बोलते हैं? इक्विलिब्रियम या फिर मीन। यहां पे सारे फोर्सेस क्या होते हैं? बैलेंस होते हैं, सारे फोर्सेस एफ नेट जीरो होता है, सारे फोर्सेस एक दूसरे को बैलेंस करके रखते हैं। इक्विलिब्रियम बोलो या मीन बोलो। फिर आप इसको x is equals to zero भी बोलोगे। यहां से जितना आगे जाओगे x positive होगा, है ना। तो आप इसको मान लो मैक्सिमम आप कहां तक जा रहे हो, मान लो सर आप मैक्सिमम यहां तक ले जा सकते हो, तो आप इसको लिख सकते हो x is equals to a, और मिनिमम आप इसको यहां तक ला सकते हो, तो इसको बोलोगे x is equals to minus a. Maximum दूरी इधर कितनी है a, और मिनिमम माइनस ए, तो ये इसके बीच में ऐसे ऐसे ऑसिलेट करेगा, टू एंड फ्रो मोशन करेगा, ठीक है ना। टाइम पीरियड एम्पलीट्यूड पे डिपेंड नहीं करेगा, है ना, क्योंकि जितना मर्जी मैं एम्पलीट्यूड रख लूं टाइम पीरियड उस पर डिपेंड नहीं करेगा, ये हम पहले से जानते हैं। ओके, और क्या चर्चा करनी है इस पे सर? मैं ये कहता हूं कि अगर आप देखो किसी टाइम पे, किसी भी वक्त पे अगर आप ध्यान से देखो, मान लो आप किसी टाइम पे यहां हो, है ना, तो मैंने माना ये डिस्प्लेसमेंट कितना है एक्स, तो यहां फोर्स लगेगा कितना के एक्स। मान लो आप यहां से राइट साइड खिसक गए तो फोर्स कहां लगेगा लेफ्ट साइड, और अगर आप यहां से पीछे की तरफ खिसक गए तो फोर्स कहां लगेगा आगे की तरफ। मतलब अगर आप पीछे आओगे तो फोर्स इधर, और अगर आप आगे जाओगे तो फोर्स पीछे की तरफ लगेगा। ये आप याद रखना, डिस्प्लेसमेंट फॉरवर्ड है तो फोर्स बैकवर्ड है, डिस्प्लेसमेंट आगे तो फोर्स पीछे, डिस्प्लेसमेंट पीछे तो फोर्स आगे। यही F is equals to minus K X आपको बताता है, ठीक है ना। ओके, अब इंपॉर्टेंट बात, जो फोर्स है वो मैक्सिमम लगेगा यहां। जब हम यहां रिस्टोरिंग फोर्स की बात कर रहे हैं, आप जितना ज्यादा स्प्रिंग को खींचोगे उतना ज्यादा स्प्रिंग वापस खींचने की कोशिश करेगा। यहां पे आपका स्प्रिंग फोर्स मैक्सिमम लगेगा, तो यहां पे आपका फोर्स लगेगा वो कैसा लगेगा, मैक्सिमम। फोर्स का फॉर्मूला क्या था, के इंटू एक्स, बट यहां एक्स की जगह ए डाल दोगे तो आप लिख सकते हो के इंटू ए। अब कई बच्चे कहेंगे सर के को स्मॉल के लिख दो, स्मॉल के लिखते हो ना तो हमें लगता है ये आर लिख रहे हो, तो मैं भैया इसको कैपिटल के लिख देता हूँ। काफी बच्चे मेरे से नाराज रहते हैं कि सर का के और आर एक जैसा लगता है, इसलिए मुझे अब ध्यान रखना है, मुझे याद दिला देना, अब से मैं कैपिटल के बनाया करूंगा, छोटा वाला के नहीं बनाऊंगा। अब तो नहीं लग रहा ना आर, ठीक है, ओके। फिर कई बच्चे कहेंगे सर आपने नेगेटिव साइन तो लगाया नहीं सर, तो भूल गए। भूले नहीं है, क्योंकि मैंने डायरेक्शन ऑलरेडी बता दी ना लेफ्ट साइड, अब तो सिर्फ मैग्नीट्यूड लिख रहा हूं ना बेटे। ये नेगेटिव का मतलब होता कि हाँ लेफ्ट साइड, एक्स पॉजिटिव तो फोर्स लेफ्ट साइड, तो मैंने ऑलरेडी डायरेक्शन दिखा दी ना, इतने मैग्नीट्यूड का फोर्स लेफ्ट साइड लगेगा, है ना। बट आप कहोगे सर यहाँ तो एक्स की वैल्यू ए है, तो वही तो मैं बोल रहा हूं, यहाँ एक्स की वैल्यू ए है, तो आप यहाँ के एक्स की जगह क्या लिख दो, के ए लिख दो। तो ये मेरा मैक्सिमम फोर्स है, तो एक्सेलरेशन भी मैक्सिमम लगेगा यहाँ, यहाँ जो एक्सेलरेशन होगा वो भी मैक्सिमम होगा, वो होगा जो आपका फोर्स है के ए डिवाइडेड बाई जो आपका मास है M, K A divided by M, बस मास से डिवाइड कर दिया मैंने। उसी तरीके से यहां भी आप कहोगे सर यहां भी तो फोर्स मैक्सिमम लगेगा, हाँ बेटा यहां भी मैक्सिमम फोर्स लगेगा, और मैक्सिमम फोर्स आप जानते हो कितना लगेगा, के ए पर राइट साइड लगेगा। क्या यहां भी एक्सेलरेशन मैक्सिमम होगा? बिल्कुल मैक्सिमम होगा। यहां भी एक्सेलरेशन होगा माइनस के ए बाई एम, तो यहां मैक्सिमम एक्सेलरेशन राइट साइड। यहां क्या होगा सर, यहां तो फोर्स जीरो होते हैं, तो यहां एक्सेलरेशन कितना होगा, यहां एक्सेलरेशन मिनिमम होगा और जीरो हो जाएगा। यहां नेट फोर्स जीरो और यहां एक्सेलरेशन भी। इक्विलिब्रियम पोजीशन पे ना तो फोर्स ना ही आपको एक्सेलरेशन मिलेगा। समझ में आ गया अच्छी तरीके से बात? हाँ सर, मैक्सिमम एक्सेलरेशन यहां, मैक्सिमम फोर्स यहां, ये हमें अच्छे से समझ में आ गया है। और याद करो मैंने बोला था यहां जो भी सी बाई एम आएगा आप उसको ओमेगा स्क्वायर बोलोगे, यानी कि यहां जो आपका के बाई एम आया है, यहां मैं के को स्मॉल के लिख देता हूं, ठीक है ना, यहां जो आपका के सॉरी के डिवाइडेड बाई है ना, ये जो के है, एक सेकेंड, ओके हाँ ठीक है, यहां जो आपका के डिवाइडेड बाई एम आया है इसको हम लिख सकते हैं ओमेगा स्क्वायर, यानी कि जो आपका ओमेगा होगा उसको हम लिखेंगे root over K by M. तो यहां से आप ये भी लिख सकते हो जो आपका मैक्सिमम एक्सेलरेशन है वो आपका ओमेगा स्क्वायर इंटू ए है, ठीक है ना। कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है, चाहे यहां लिखो या यहां लिखो, यानी कि आप यहां से इसको लिख सकते हो omega square A right side, यहां से omega square A left side. याद रखो ये अच्छी तरीके से, यहां हमारा ओमेगा ये होगा। ओके, आया समझ में? इसका मतलब है सर यहां इक्विलिब्रियम में कोई फोर्स नहीं है, बट एक्सट्रीम पोजीशन पे maximum force maximum acceleration. But जो स्पीड है, यहां जाके ऑब्जेक्ट रुक जाता है, यहां जाके आपकी जो स्पीड है वो कितनी हो जाती है, जीरो। स्पीड या वेलोसिटी क्या हो जाती है आपकी, स्पीड या फिर वेलोसिटी क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। या फिर आप काइनेटिक एनर्जी की भी बात कर सकते हो, यहाँ काइनेटिक एनर्जी या स्पीड वो कैसी हो जाती है बोलो, काइनेटिक एनर्जी कैसी हो जाती है, जीरो, है ना। और जहाँ मैक्सिमम स्ट्रेच है वहाँ पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी, यहाँ सबसे ज्यादा दूर तक गया है वहाँ पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी। एनर्जी को हम चाहे बाद में भी डिस्कस कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैंने बता दिया कि भाई यहाँ जो आपकी स्पीड होगी वो जीरो होगी, काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी। तो मैक्सिमम कहाँ होगी? यहाँ। तो इक्विलिब्रियम पोजीशन पे जो आपकी स्पीड होगी वो हो जाएगी मैक्सिमम। यहाँ आपकी स्पीड कैसी रहेगी बोलो? मैक्सिमम स्पीड रहेगी। ठीक है, अच्छे से समझ लो ध्यान से। यहाँ अपनी स्पीड कैसी रहेगी? मैक्सिमम रहेगी। ठीक है ना। अब ये कौन सी पोजीशन है मेरे साथ रिपीट करो, ये इक्विलिब्रियम वाला पोजीशन है सर। ये, ये वाला कौन सा है सर? मैक्सिमम पोजीशन है, यानी कि एम्पलीट्यूड है। ये वाला, ये भी एम्पलीट्यूड है। ये कौन सा पोजीशन है? नीले वाला। ये सर आपने किसी टाइम पे ले लिया होगा, कभी किसी टाइम पे यहाँ दिखा होगा आपको, आपने ले लिया होगा। तो यहाँ आपका एक्स जीरो और ए के बीच में कहीं ना कहीं है, यहाँ भी हो सकते हो आप, यहाँ भी हो सकते हो। तो मैक्सिमम स्पीड यहाँ है, यहाँ जीरो स्पीड है। तो स्पीड बदलती रहेगी, जैसे जैसे आप आगे जाओगे स्पीड कम होती जाएगी, यहाँ स्पीड जीरो हो जाएगी, फिर पीछे आओगे स्पीड बढ़ेगी, मैक्सिमम हो जाएगी, कम होगी, जीरो हो जाएगी, फिर आगे बढ़ेगी, मैक्सिमम हो जाएगी। यानी कि दोबारा से देखो, यहाँ स्पीड मैक्सिमम है, यहाँ कोने में जाके जीरो, फिर यहाँ दोबारा से मैक्सिमम और यहाँ फिर जीरो, फिर यहाँ से दोबारा से मैक्सिमम, फिर यहाँ जीरो, फिर यहाँ से दोबारा से, समझ में आ रहा है ना, मीन पोजीशन पे स्पीड आपकी मैक्सिमम होगी। ठीक है ना, बात क्लियर है। मीन पोजीशन पे आपकी स्पीड कैसी होगी? मैक्सिमम। पर क्या सर कोई डायरेक्ट फॉर्मूला हम जानते हैं स्पीड को निकालने का? बिल्कुल, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूले में से एक है, यानी कि चर्चा का विषय है, क्योंकि इससे क्वेश्चन डायरेक्ट सॉल्व होगा, अभी होगा, मैं कराऊँगा। तो यहाँ से स्पीड का एक फॉर्मूला आएगा, v is equals to omega, और यहाँ से आएगा a square minus x square. ये फॉर्मूला अपने को याद रखना है, v is equals to omega और रूट में a square minus x square. Omega frequency, a amplitude, x उसका डिस्प्लेसमेंट, और v क्या है मेरी यहाँ वेलोसिटी या फिर स्पीड। इसको आप याद रख सकते हो, आप चेक भी कर सकते हो। अच्छा सर, अगर हम यहाँ x को, अ, जीरो, एक्स को, सॉरी, एक्स को a डालें तो v कितना आएगा? मैंने कहा चेक करो, चलो v कितना आ जाएगा, ओमेगा ए स्क्वायर, और x की जगह भी a डाल दिया तो जीरो आना चाहिए, है ना। X is equals to a पे v कैसा आना चाहिए मेरा, जीरो आना चाहिए, या माइनस ए भी डालूँगा तो भी जीरो आएगा। आप x को a डालो या फिर x को माइनस ए डालो, दोनों केस में स्पीड जीरो आएगी, यानी आप एक्सट्रीम पर हो, सबसे कोने वाले पॉइंट पे हो, है ना, एम्पलीट्यूड पे ये जीरो आएगी। दूसरा, आप कह रहे थे कि sir x is equal to zero पे देखो, आपने बोला था जहाँ x is equal to zero होगा वेलोसिटी कैसी होगी, मैक्सिमम, वहाँ वेलोसिटी कैसी होगी, v कैसी होगी, मैक्सिमम होगी। तो निकाल लेते हैं, मैं निकाल लेता हूँ v max कितना आ जाएगा। अगर आप ध्यान से देखोगे आप बोलोगे sir omega root of a square minus zero, तो यहाँ से आ जाएगा sir it will be omega A. तो ये मेरी मैक्सिमम वेलोसिटी। आप देख सकते हो maximum acceleration omega square A था, पर मैक्सिमम वेलोसिटी ओमेगा ए है। कंपेयर कर लो, एक ही साथ कंपेयर कर लो। अरे हाँ सर यहीं लिख लेते हैं, मजा आ जाएगा, मैं यहाँ लिख लेता हूँ। अभी आपने देखा जो मैक्सिमम एक्सेलरेशन था उसका फॉर्मूला ओमेगा स्क्वायर आया था, और वी मैक्स का जो फॉर्मूला है वो अपना ओमेगा ए है।
है ना। और जनरल इक्वेशन तो आप जानते ही हो, मैंने आपको पहले बता दी थी। यहाँ से जो जनरल इक्वेशन आएगी x as a position, वो आ जाएगी x is equals to A और कितना आ जाएगा sine omega t plus phi. यानी कि अब फाई का क्या मतलब है, आप हो सकता है जब आप देखना स्टार्ट करो तो आपका ऑब्जेक्ट यहाँ हो और आगे जा रहा हो, या फिर हो सकता है यहाँ हो पीछे जा रहा हो, तो कहीं भी लोकेट हो सकता है। जहाँ t is equals to zero पे होगा उस हिसाब से आपकी फाई की वैल्यू आ जाएगी। इसको हम करेंगे, इसको मैं सर्कुलर मोशन से समझाऊँगा, बट अभी के लिए कहानी यहीं तक रखो ध्यान से, ठीक है ना। उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, बाद में बताऊँगा, बट अभी की कहानी यहाँ तक चर्चा करनी है, हमें यहाँ तक का डिस्कशन करना है। अच्छे से देख लो ध्यान से, बढ़िया तरीके से देख लो, अच्छे से देख लो, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, ये वेलोसिटी का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो इसका मतलब अभी तक हमने सिंपल हार्मोनिक मोशन में जो सारी चीजें पढ़ ली हैं उसको एक बार आप रिकैप कर सकते हो। हम स्प्रिंग मास सिस्टम में ओमेगा को लिख सकते हैं रूट के बाई एम। वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या था, omega multiply by A square minus X square, है ना। वी मैक्स आप जानते हो, रिपीट करो कितना होगा, ए ओमेगा होगा सर। ए मैक्स आप जानते हो, ये कितना होगा बोलो, ओमेगा स्क्वायर ए होगा। चलो ठीक है ना, ये कुछ फॉर्मूले अभी मैंने सिंपल हार्मोनिक मोशन में पढ़ाए हैं, जस्ट अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाए हैं। अब थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं, थोड़े से क्वेश्चन करते हैं, तो चीजें और अच्छे से निखर के आएँगी, समझ में आएगा कि एग्जाम में हमें इसको कैसे यूज करना है। चलो देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, ट्राई करो आप लोग, कोशिश करो इसको ट्राई करो, ठीक है ना। ट्राई करो इसको फटाफट, सोचो, पढ़ो सबसे पहले क्या क्या दिया। मुझे लगता है आप इसका आंसर कर सकते हो। मुझे लगता है मेरे स्टूडेंट जो भी आज का ये लेक्चर देख रहे हैं, अगर सीरियसली देख रहे हैं तो इसका जवाब करने में उनको टाइम लगेगा नहीं, है ना। क्या जवाब कर सकते हो, इसका जवाब दे सकते हो, क्या होगा इसका जवाब फाइनली बताओ। A body executing SHM has a maximum velocity. तो चलो हमें क्या क्या दे दिया जल्दी से बोलो, क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का? आ चुका होगा काफी बच्चों का। वी मैक्स कितना होता है आपको पता है सर, ओमेगा ए होता है, और ये हमें कितना दिया है वन। और ए मैक्स कितना होता है जल्दी से बोलो सर, ए मैक्स हम जानते हैं ओमेगा स्क्वायर ए होता है, और ये अपने को दिया है चार। क्या निकालना है चलो जल्दी से बताओ, एम्पलीट्यूड कैसे निकालूं? <coughs> एक काम करो, आपको सर यहाँ से ना इसको इससे डिवाइड कर देते हैं, यानी कि ओमेगा स्क्वायर ए हमें पता है फोर है, इसको ओमेगा ए से डिवाइड कर देते हैं, वो कितना पता है हमें वन है, तो सर ए ए को काट देगा, यहाँ से हमारा ओमेगा आ जाएगा, है ना, सॉरी यहाँ से हमारा ओमेगा आ जाएगा, ओमेगा स्क्वायर नहीं ओमेगा आ जाएगा, एक इससे कट जाएगा तो सर ओमेगा आ जाएगा अपना फोर, है ना। ओमेगा कितना आ जाएगा अपना सर फोर। यूनिट क्या होती है ओमेगा की सर, रेडियन पर सेकंड होती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। अब आपको ओमेगा की वैल्यू पता चल गई, यहाँ डाल दो, आप बोलोगे सर फोर इंटू ए, वन आ गया तो ए आ गया वन बाय फोर, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव। तो अपना जो आंसर आएगा वो एकदम से समझ में आ रहा है आप लोगों को, जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा, एक बटे चार। देख रहे हो आप ध्यान से, सिंपल है, आसान सवाल, फॉर्मूले से ही आराम से हो जाएगा। तो आप कहोगे सर बिल्कुल बहुत ही बढ़िया, इसका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव। आगे बढ़े, अगले सवाल पे पढ़ते हैं, देखो अब क्या कह रहा है, चलो पढ़ो सवाल को, कर सकते हो आप ही करोगे इसका जवाब दोगे मुझे जल्दी से। The equation for the displacement of the particle executing is ये y is equals to 5 sin, uh, मैं इसको पूरा लिख देता हूँ, ओमेगा टी एक साथ लिख देता हूँ क्योंकि कंफ्यूज ना हो जाओ। ये ऐसे लिखा है y is equals to 5 sine और आगे कितना लिखा है 2 पाई टी, ये आपको दे रखा है, है ना, और ये सेंटीमीटर्स में दिए क्वेश्चन में। आपसे बोल रहा है वेलोसिटी निकालो 3 सेंटीमीटर पे, वेलोसिटी निकालो 3 सेंटीमीटर पे। पहले इस इक्वेशन को ध्यान से देखो, आप बोलोगे सर ये S H M X direction में नहीं हो रहा क्या, क्योंकि आपने तो एक्स डायरेक्शन बोला था। नहीं, ये एस एच एम एक्स में नहीं हो रहा, ये किसमें हो रहा है, वाई डायरेक्शन में हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं है सर, वाई डायरेक्शन में होने दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बोलोगे ठीक है सर, यहाँ जो 5 है ये क्या हो जाएगा मेरा ए, यानी कि एम्पलीट्यूड, और ये अपना क्या हो जाएगा ओमेगा, ये क्या हो जाएगा अपना ओमेगा, ये हमारी एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा हो जाएगी। और अभी आपने रिलेशन पढ़ा है वेलोसिटी क्या होता है omega into A square minus X square. Sir ये तो बहुत आसान है, यहाँ कंपेयर करने से जो अपना ओमेगा आ गया वो आ गया 2 पाई, है ना, और ए कितना है हमारे पास 5 है, यानी कि 25 माइनस एक्स की जगह हमें क्या दिया हुआ है बोलो, कहाँ निकालनी है आपको वेलोसिटी, एक्स की वैल्यू 3 दी है, ये 9 आ जाएगी, तो ये आ जाएगा 2 पाई इंटू ये आ जाएगा 16, यानी कि हो जाएगा 4, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा 8 पाई, रूट सिक्सटीन फोर होता है। देखो कितना आसान है, है ना आसान, मुश्किल तो नहीं है। इसको नोट करो, सभी अच्छे से देख लो, अच्छे से अच्छे से पहले चेक कर लो सब सही है। I think ये सभी ने देख लिया, अब हम आगे बढ़ सकते हैं। इसका आंसर आ गया ये। चलो अगला सवाल बहुत आसान, जल्दी से इसका जवाब मुझे चाहिए आप लोगों से, मुझे लगता नहीं है आप लोगों को टाइम लगेगा इसको करने में। आप लोगों को v is equals to root of one forty four minus sixteen x square दिया है। अब आपको इक्वेशन पता है general, v is equals to omega a square minus x square होता है। इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करो इस इक्वेशन को और मैक्सिमम एक्सेलरेशन बताओ। ए मैक्स तो आप जानते हो ना, ए मैक्स का फॉर्मूला जानते हो ना भाई, ए मैक्स तो मैंने आपको कितनी बार बता दिया, अब ओमेगा स्क्वायर ए होता है, है ना। तो आप सबसे पहले क्या करो, यहाँ से कंपेयर करो। आपको सर इस इक्वेशन को अगर मैं देखूं, इस इक्वेशन में से इनमें से आप कॉमन ले लो 16, क्योंकि x का जो कोफिशिएंट है उसको 1 बनाना जरूरी है, क्योंकि x से पहले यहाँ 1 लगा है, आपको यहाँ भी 16 कॉमन लेना ही पड़ेगा। आप कॉमन लोगे अगर 16 तो यहाँ से कितना आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा 16 नाइन होता है, तो 9 माइनस एक्स स्क्वायर और आगे आ जाएगा कॉमन 4। क्यों 4 आया? आपने 16 लिया बट रूट भी तो लगा है, 16 का रूट होगा 4 तो 4 बाहर आएगा, 4 इंटू ये। तो आप कंपेयर करो, कंपेयर करोगे आप बोलोगे सर ओमेगा आ जाएगा अपना 4, और अगर आप ध्यान से देखोगे ए स्क्वायर 9 है, है ना, ए स्क्वायर सर 9 है, यानी कि जो अपना एम्पलीट्यूड है वो बिल्कुल 3 है, है ना। और अब आपको क्या करना है बोलो, आपको मैक्सिमम एक्सेलरेशन निकालना है, तो आप बोलोगे सर ओमेगा स्क्वायर है 9, है ना, और एम्पलीट्यूड अपना कितना है बोलो, अपना एम्पलीट्यूड कितना है इसका सॉरी ओमेगा स्क्वायर है 16, not 9, one second. Okay, अपने, आपने जो यहाँ से अपना ओमेगा निकाला है, ओमेगा कितना आया आपका बोलो, ओमेगा स्क्वायर आपका कितना आ गया, ओमेगा है अपना 4, ये आ गया 16 इंटू ए कितना है हमारा 3, यानी कि अपना आंसर आ गया 48 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, यही जवाब रहेगा ना, फाइनल है ना, कोई दिक्कत नहीं है ना। कंपेयर किया हमने, ए की वैल्यू निकाली, ओमेगा की वैल्यू निकाली, ओमेगा स्क्वायर ये निकाल दिया, सिंपल आंसर इसका आ जाएगा, सॉरी ये 48। ओके, इसका आंसर गलत लिख दिया इन्होंने, 48। एक बार चेक कर लो, दोबारा से चेक कर लो, कोई दिक्कत तो नहीं है, कुछ गलत तो नहीं लिखा। आप यहाँ से सबसे पहले क्या कॉमन ले रहे हो, 16 कॉमन ले रहे हो, क्या कॉमन ले रहे हो 16, तो बाहर कितना आ जाएगा आपका 4, और यहाँ से कितना आ जाएगा अगर आप ध्यान से देख रहे हो, बाहर अगर 4 आ गया, बाहर 4 आ गया अगर आपका, तो यहाँ आ गया 9 माइनस ये, तो आप यहाँ से ए स्क्वायर को कंपेयर करोगे 9 से, तो ए आ जाएगा 3, और ओमेगा आपका बाहर है तो ओमेगा आपका 4 है, तो ओमेगा स्क्वायर ए यानी कि 4 का स्क्वायर 16 into 3, 48 metre पर सेकेंड स्क्वायर। ऑप्शन 4 आएगा, फर्स्ट नहीं आएगा, गलत लिखा हुआ है आंसर, फोर्थ आएगा, आप इसको चेक करो। <coughs> ठीक है, ओके। अगला सवाल बहुत आसान, आप लोगों को क्या दिया है, दो सिंपल हार्मोनिक मोशन है, दो अलग-अलग सिंपल हार्मोनिक मोशन हो रहे हैं, ए और बी, है ना। वाई वन पहले वाले का सिंपल हार्मोनिक मोशन, वाई टू दूसरे वाले का। सिर्फ क्या पूछ रहा है आप लोगों से, भैया फेज डिफरेंस निकाल दो। अरे यार ये भी कोई क्वेश्चन हुआ, अरे ये भी कोई सवाल है सर, इतना आसान। सर हमें दिख रहा है ऊपर वाले का फेज ये है, ये ऊपर वाले का फेज है, इसको मान लो फाइव वन। सर नीचे वाले का फेज मुझे नजर आ रहा है ये है, इसको बोल दो फाइव टू। सिर्फ क्या पूछ रहा है, अरे सर फेज डिफरेंस, अरे five two minus five one निकाल लो या five one minus five two निकाल लो, जो निकालने का मन करे। हाँ ये बड़ा है, इसमें से इसको माइनस कर दो ना, five two minus five one कर दो, इजी हो जाएगा, नेगेटिव आंसर नहीं आएगा। आपको सर बहुत सिंपल है, ओमेगा टी ओमेगा टी तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा थ्री पाई बाय सिक्स और माइनस पाई बाय सिक्स। जी एलसीएम तो सर सिक्स आया और ऊपर कितना आ गया टू पाई आया, तो डेफिनेटली ये कितना हो गया पाई बाय थ्री। डेफिनेटली ये कितना हो गया बोलो पाई बाय थ्री। तो ये अपना आंसर आ गया, सिंपल है, ये वाला ऑप्शन आ गया। चेक करें इसका आंसर सही आ रहा है, अगर आप ध्यान से देखोगे, नहीं भाई आंसर जीरो नहीं आएगा, आंसर इसका आएगा थ्री। मुझे लगता है ऑप्शंस आगे पीछे हो गए आज इस लेक्चर में, है ना। ऑप्शन वाले भैया ऑप्शन सही डालो, ऑप्शन आगे पीछे हो गए, इसका आंसर कितना आ रहा है पाई बाय थ्री आ रहा है, ठीक है ना। आंसर कितना आ रहा है बोलो पाई बाय थ्री। ये भी सही है, गलत ऑप्शन दियो चेक हो जाता है, पता चल जाता है कहाँ गलती कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, अगले सवाल की तरफ जाओ। इसका आंसर आपको करना है, 2015 में आया भाई, देखो सवाल पूछा जा चुका है ऐसा। क्या दे रहा है, particle is executing SHM, its maximum acceleration is alpha. अब थोड़ा जल्दी करते हैं, चलो। मैक्सिमम एक्सेलरेशन अल्फा, इसका मतलब हमें ए मैक्स पता है। ए मैक्स का फॉर्मूला कौन बताएगा, जल्दी से बोलो। हाँ सर, ओमेगा स्क्वायर ए हम जानते हैं, ये कितना दिया है, ओमेगा स्क्वायर ए कितना दिया हम लोगों को, बोलो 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 बोलो। हाँ सर अल्फा दिया है। और वी मैक्स क्या हम जानते हैं, वी मैक्स हम जानते हैं सर ओमेगा ए होता है, ये कितना दिया है बीटा। क्या यहां से डिवाइड करके ओमेगा आ जाएगा, इसको इससे डिवाइड करोगे ओमेगा आ जाएगा, हाँ या ना? हाँ सर आ जाएगा, ओमेगा आ जाएगा।
अल्फा बाय बीटा, है ना, अल्फा डिवाइडेड बाय बीटा, है ना, अल्फा डिवाइडेड बाय बीटा मेरा ओमेगा आ जाएगा। हाँ सर, टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है बोलो? टाइम पीरियड होता है sir two pi by omega, यानी कि two pi by alpha into beta, यानी कि ये हमारा फाइनल इसका आंसर होगा। देख सकते हो बहुत आराम से, कुछ मुश्किल नहीं है, आसान था। कुछ मुश्किल था क्या इसमें? बिल्कुल नहीं था सर, ये तो बच्चों वाला सवाल है सर। बिल्कुल इसलिए बच्चों वाला है क्योंकि अभी दो तीन क्वेश्चन कर चुके हैं। अगला सवाल ग्राफ वाला है, मजेदार सवाल है क्योंकि ग्राफ में आधी क्लास लुढ़क जाती है। जब भी ग्राफ की बात आती है हमारे दिल की धुकधुकी बढ़ जाती है, हम थोड़े से झुक जाते हैं, फेंट हो जाते हैं, चक्कर आने लग जाते हैं, पता नहीं क्यों ग्राफ पूछ लिया, पर मुश्किल नहीं है। अब ध्यान से देखो क्या कह रहा है, the oscillation of a body on a smooth horizontal surface is given by x is equals to a cos omega t, ठीक है ना। तो x का ग्राफ सबसे पहले सोचो, बाकी चीजें छोड़ो। आपको कॉस का ग्राफ आता है बनाना, ये x वर्सेस टाइम है, जिसको नहीं आता आप देख सकते हो ये कॉस का ग्राफ होता है, है ना। तो आपका पोजीशन का ग्राफ कुछ ऐसा होगा, आप देख सकते हो ये पोजीशन का ग्राफ होगा x is equals to a cos, यहाँ आप a से माइनस ए तक जाओगे, ये आपका x का ग्राफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। X डिस्प्लेसमेंट है। अब उसने बोला एक्सेलरेशन का ग्राफ इनमें से पहचानो। अब अगर आप ध्यान से देखो, आप लोगों ने पढ़ा है ना, acceleration is minus omega square x, जानते हो ना एक्सेलरेशन क्या है, माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, यानी कि एक नेगेटिव साइन बैठा है यहाँ, ध्यान से देखो, ओके ओमेगा स्क्वायर तो पॉजिटिव है, कोई दिक्कत नहीं है, इंटू एक्स, यानी कि जो एक्स का ग्राफ आपने बनाया था वो ये था, तो आपको अब एक्सेलरेशन का ग्राफ बनाना है, और एक्सेलरेशन किस पे डिपेंड करता है, माइनस एक्स पे, एक्स पे नहीं, किस पे डिपेंड करता है, माइनस एक्स पे। अगर हम किसी भी ग्राफ का नेगेटिव लेते हैं तो ग्राफ ना ये टाइम एक्सिस से पलट जाता है, जो ऊपर वाली चीज है वो नीचे आ जाती है, नीचे वाली चीज ऊपर चली जाती है। यानी कि आप ये कहोगे अच्छा, यानी कि सर अगर पोजीशन का ग्राफ ऐसे <coughs> सॉरी, अगर पोजीशन का ग्राफ एक्स से था, ये अगर मेरा पोजीशन वर्सेस टाइम ग्राफ था, तो एक्सेलरेशन का ग्राफ कैसा होगा, एक्सेलरेशन का टाइम के साथ ग्राफ कैसा होगा, मैंने कहा पलट दो, यानी कि जो ऊपर वाली चीज है उसको नीचे ले आओ, नीचे वाली ऊपर ले आओ, क्योंकि माइनस एक्स है, आप देख सकते हो ना ये ग्राफ कैसा है बोलो, माइनस ओमेगा स्क्वायर। आपको सर ओमेगा स्क्वायर भी तो है, वो सिर्फ इसकी ऊंचाई को बदलेगा, एम्पलीट्यूड को बदलेगा, बट ग्राफ ऐसे पलट जाएगा, है ना। अगर यहाँ प्लस एक्स लिखा होता तो ग्राफ बिल्कुल ऐसा ही बनता एक्सेलरेशन का, पर माइनस लिखा है तो पलट जाएगा, तो कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा। अब आप इनमें से ध्यान से देखो कौन सा ग्राफ आपको ऐसा लग रहा है, आप खुद सोचो। पोजीशन का ग्राफ ये होगा क्या एक्सेलरेशन का यहां से चालू हो रहा है, देख रहे हो ध्यान से, ये ग्राफ एक्सेलरेशन का देख लो ना ध्यान से, आप देख सकते हो ऐसे ही स्टार्ट हो रहा है। हाँ सर ये ग्राफ कुछ कुछ इस तरीके से हमें नजर आ रहा है, देख लो ध्यान से, बिल्कुल आ रहा है ना। इसका जो सही जवाब होगा वो ये थर्ड वाला ऑप्शन होगा। और बस वो उसने ग्राफ पूरा नहीं बनाया बच्चे, उसने ग्राफ यहीं से चालू किया। आप इस वाले पोर्शन को हटा दो, मिटा दो, तो यही वाला तो ग्राफ है, आप देख सकते हो। ध्यान से देखो, अच्छा बिल्कुल तसल्ली कर लो अच्छे से, कोई जल्दबाजी नहीं है, तसल्ली कर लो फिर आगे बढ़ो।
आगे बढ़ते हैं, चलो इस सवाल को कौन-कौन कर सकता है मैं देखता हूं कौन-कौन करेगा। A particle executes linear simple harmonic motion with the amplitude of 3 centimeter. When the particle is at 2 centimeter from the mean position, magnitude of the velocity is equal to the acceleration. Then the time period is. अरे यार बहुत सिंपल है, आप लोगों को क्या बोल रहा है, एम्पलीट्यूड उसका दे दिया आपको 3, क्या दिया बोलो, एम्पलीट्यूड अपने को दे दिया 3 सेंटीमीटर, और उसने बोला है जब आपका पार्टिकल 2 सेंटीमीटर पे होगा, यानी कि आप लोगों को बोला है जब x की वैल्यू 2 सेंटीमीटर ली जाए ना, उस टाइम पे एक्सेलरेशन और वेलोसिटी बराबर है। तो आपको सिर्फ पहले वेलोसिटी निकाल लेते हैं। वेलोसिटी होता है omega a square minus x square, यानी कि जो वेलोसिटी हो गई वो हो गई ओमेगा ए स्क्वायर की जगह क्या लिखेंगे बोलो, 9 माइनस ये आ जाएगा 2 का स्क्वायर यानी कि 4, है ना, 3 का स्क्वायर और 2 का स्क्वायर है ना, ये आपका कितना आ जाएगा रूट ऑफ 5 ओमेगा, ये आपकी v की वैल्यू आ गई, ठीक है ना। और उसने बोला है एक्सेलरेशन इस टाइम पे कितना होगा, अगर आप ध्यान से देखोगे एक्सेलरेशन आप जानते हो माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है, क्योंकि अभी सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हो, डायरेक्शन तो ले ही नहीं रहे, तो आप इसको सिर्फ ओमेगा स्क्वायर एक्स लिख लो, अभी नेगेटिव साइन को हटा दो, तो आप बोलोगे जो एक्सेलरेशन होगा वो होगा ओमेगा स्क्वायर इंटू एक्स की वैल्यू कितनी है अपने पास 2, और उससे बोला है ये दोनों आपस में बराबर है, velocity is equals to that of the acceleration, यानी कि root of five over root five omega is same as two into omega square, ठीक है। एक ओमेगा यहां से कट जाएगा, सिर्फ ओमेगा बचेगा यहां, तो ओमेगा आ जाएगा root five by two, omega आ जाएगा आपका रूट फाइव बाई टू। और टाइम पीरियड कितना होता है, टू पाई बाई ओमेगा, यानी कि two pi divided by root five और नीचे टू है तो ऊपर चला जाएगा four pi divided by root five. Simple, जितना सिंपल ये हो सकता है आप आराम से इसको कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सवाल बहुत आसान है और मैं जानता हूं आप लोग ये सब कर लोगे सवाल, अगर आप ध्यान से पढ़ रहे हो, सुन रहे हो मेरी बात, तो इसमें कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत आराम से हो जाएगा। बट मेथड आना चाहिए, मेथड नहीं आता तो यही बहुत मुश्किल सवाल था, बट अगर आपको तरीका समझ में आ गया तो ये बहुत आसान हो जाएगा। मुश्किलें कर लो आसान अब, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलें जरा इसका आंसर देखें, four pi by root five, बिल्कुल सही। अगला सवाल 2015 में बहुत ही बेहतरीन सवाल है, पहले इसको ध्यान से पढ़ते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। A particle is executing SHM along a straight line. Its velocity is at distance x1 and x2 from the mean position is v1 and v2. Its time period is. बढ़िया सवाल है ना, SHM दे रहा है और आपको दो वेलोसिटी दे रहा है v1 और v2, दोनों अलग-अलग पोजीशन पे, एक x1 position पे और दूसरी x2 position पे। अब आपसे बोल रहा है टाइम पीरियड निकालना है। अगर आप ध्यान से देखो आपको v is equals to ये फॉर्मूला पता है, omega a square minus x square, तो आप दोनों वेलोसिटी ऐसे निकाल सकते हो। आप v1 को लिख सकते हो v1 और यहां लिख दो x1। ऐसी v2 को क्या लिख सकते हो आप बोलो, omega a square minus x two square, ठीक है ना। अब आप चाहो तो दोनों का स्क्वायर कर दो, तो यहां से आ जाएगा v1 square is equals to omega square A square minus X one square, और we to square को अगर आप बोलोगे तो यहाँ से आ जाएगा omega square A square minus X two square. ये बन गया अपना we one और we to. अगर आप ध्यान से देखोगे ये बन गया, ध्यान से देखो ये बन गया अच्छे तरीके से। अब अगर आप ध्यान से देखोगे, अब क्या करना चाहिए आप लोगों को, टाइम पीरियड निकालना है। टाइम पीरियड के लिए सबसे जरूरी होता है ओमेगा निकालना, क्योंकि आप बोलोगे सर टाइम पीरियड होता है टू पाई बाई ओमेगा। तो सर इन दोनों इक्वेशन से अगर हमने ओमेगा निकाल लिया तो काम बन जाएगा क्या? सोचो। हाँ, क्या किसी भी आंसर में आपको एम्पलीट्यूड नजर आ रहा है ए? देखो ध्यान से, है ना, यहाँ तो ए है, पर क्या किसी आंसर में ए है? नहीं। तो अपनी कोशिश होनी चाहिए किसी भी तरीके से ओमेगा निकालो और ए को यहाँ से दफा करो, है ना, ए को दफा करो, ओमेगा निकालो, ए को हटाओ, ओमेगा लाओ, है ना। कहने का मतलब है हम क्या कर सकते हैं, हम ना थोड़ा आसान कर लेते हैं, हम यहाँ से इसको लिख लेते हैं omega square A square minus omega square X one square, यहाँ जाएगा omega square A square minus omega square X two square, ठीक है ना। बात समझ में आई अच्छी तरीके से। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, आप इसमें से इसको माइनस कर दो तो सबसे बढ़िया हो जाएगा। आप सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट से माइनस कर दो तो V one square minus V two square. अब इन दोनों को आपस में माइनस कर देते हैं तो आप कहोगे sir omega square omega square ये कट जाएगा अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहाँ से आएगा omega square X two square, है ना, minus omega square X one square. ये वाला प्लस क्यों हो गया? क्योंकि इसमें से ये माइनस कर रहे हो तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, this minus this हो जाएगा वो अपना आप ही, है ना, क्योंकि दोनों ही नेगेटिव है ना बेटा। आप पूरा लिखना चाहते हो पूरा लिख के देखो, यही आएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लो, यहाँ से आ जाएगा V one square minus V two square. यहाँ से अगर आपने ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लिया, ये आ जाएगा X two square minus X one square, तो ओमेगा आ जाएगा आपका root over V one square minus V two square divided by X two square minus X one square, ये ओमेगा आ गया। अब अगर मैं ध्यान से देखूँ, मैं आप लोगों को बोलूं टाइम पीरियड निकालने के लिए, तो टाइम पीरियड आएगा टू पाई बाय ओमेगा। तो यहाँ से टू पाई बाय ओमेगा की बात करें तो यहाँ से कितना आ जाएगा X two square minus X one square divided by V one square minus V two square. अब चाहे यहाँ ऊपर X one minus X two करो तो नीचे V two minus V one कर देना, मतलब इनमें से एक ऑप्शन मैच करेगा। अगर आप ध्यान से देखो ये पहला ऑप्शन मैच कर भी रहा है, तो आप देख सकते हो ये अपना इसका फाइनल आंसर होगा। तो आप देखो ध्यान से, क्या ये मुश्किल है? लंबा है थोड़ा सा, थोड़ा सा लेंथी, ज्यादा भी नहीं, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ट्रिक लगानी है, थोड़ी सी ट्रिकबाजी खेलनी है। भाई क्वेश्चन देख के मुझे समझ में तो आ गया था भाई यहाँ से कहीं ना कहीं वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन यूज कर रहा है वो, और क्या समझ में आ गया था भाई मुझे ओमेगा निकालना है, इन दोनों को देख के मुझे समझ में आ गया था भैया ए हटाना पड़ेगा, वही करता जा रहा हूं जो समझ में आ रहा है। आप कहते हो ना कि सर कैसे अप्रोच करते हो आप क्वेश्चन पे, क्योंकि मेरी नजर, जैसे अर्जुन की नजर क्या होती थी, एकदम जो चिड़िया होती थी ना उसकी आंख की तरफ, वही आपकी भी होनी चाहिए, आपकी आंसर की तरफ होनी चाहिए। यार इनमें से एक आंसर लाना है, और मैंने क्या पढ़ा है, मैंने यही पढ़ा है वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन। अब मैं कैसे आ सकता हूँ यहाँ तक? टाइम पीरियड निकालने का एक ही तरीका है, टू पाई बाय ओमेगा यहाँ से, तो कैसे निकालूं? ओमेगा निकाल लूं बस किसी तरीके से। और ऑप्शन देखो यहाँ ए है क्या, नहीं है, तो ए को हटाऊं।
बस सिंपल सटीक जवाब आप ध्यान से देख सकते हो। अगले सवाल पे आते हैं जरा, ये अच्छा सवाल है, ये वर्टिकल एसएचएम का। अब यहाँ अगर हम ध्यान से देखें, हमारा ब्लॉक हॉरिजॉन्टली नहीं वर्टिकली एसएचएम कर रहा है। तो आप लोगों को इतना याद रखना है, जैसे मैंने हॉरिजॉन्टल बोला था, ऐसे ही वर्टिकल एसएचएम होता है, है ना। इसमें आप याद रखना, मैंने आपको बताया था एक पोजीशन होती है, याद है आपको, एक पोजीशन होती है, मैंने बोला था यहाँ के वाई एम जी को बैलेंस कर लेते हैं। आपको मैंने इक्विलिब्रियम पोजीशन निकालनी सिखाई थी, अगर आपको याद हो। इक्विलिब्रियम पोजीशन आती थी Y naught root M G by K, अगर आपको याद हो। के छोटा लिख रहा हूं मैं बच्चे, वैसे के कैपिटल भी लिख सकता हूं मैं। के नजर आ रहा है, आर नहीं है बेटे, अब आर तो यहाँ पूरे चैप्टर में है ही नहीं, तो घबराओ मत, अभी आर नहीं है, ये के ही है, ठीक है ना। तो ये हमारी इक्विलिब्रियम पोजीशन होती थी, इसके अबाउट ये ऑसिलेट करता है, बट ओमेगा वगैरह सब सेम रहता है। ओमेगा हमेशा इसी पे डिपेंड करेगा। ओमेगा का फॉर्मूला आएगा के डिवाइडेड बाय मास, है ना, के डिवाइडेड बाय मास, ये हमारा ओमेगा का फॉर्मूला है, इसको तो आप याद रखना, ओमेगा के फॉर्मूले में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो सेम रहेगा। अब अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ हमारा वर्टिकल एसएचएम है, इसमें क्या करते हैं, हम स्प्रिंग को ऐसे लगा देते हैं। मान लो मैंने स्प्रिंग को ऐसे लगा दिया, ठीक है ना, स्प्रिंग को ऐसे लगा दिया, और उसने बोला है a block is resting on a piston which is moving vertically with a SHM of period 1 second। कहने का मतलब है, मान लो यहाँ एक प्लेटफॉर्म है, स्प्रिंग के साथ आपने एक ऐसे प्लेटफॉर्म लगाया और इस पे एक मास को रख दिया इस तरीके से, इस पे आपने एक मास को रख दिया, ये मास मैंने मान लिया एम है, है ना, ये मास मैंने मान लिया कितना है बेटे, एम। तो अब आप लोगों को बोल रहा है यहाँ एसएचएम हो रहा है इस मास का, क्या हो रहा है बोलो, एसएचएम हो रहा है। तो इसका मतलब ये ब्लॉक यहाँ तक जा रहा होगा, है ना, ये नीचे भी आ रहा होगा और ये ब्लॉक ऊपर तक जा रहा होगा, कहीं यहाँ तक जा रहा होगा, है ना, ये सिस्टम ऊपर नीचे टू एंड फ्रो मोशन करेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, क्योंकि अगर मान लो आप यहाँ खड़े हो गए तो इस पॉइंट पे आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ, आप कहोगे अच्छा इस टाइम आपका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है ना, मैंने बताया था ना ये आपका एम्पलीट्यूड है ए, तो ये भी आपका एम्पलीट्यूड हो जाएगा ए। तो आपको याद है ये ऊपर जा रहा है तो इस पे एक फोर्स लगेगा मैक्सिमम नीचे की तरफ, याद है मैंने बताया था जब मैक्सिमम फोर्स होता है वो कहाँ लगता है, वो सबसे एम्पलीट्यूड पे लगता है, सबसे दूर वाली पोजीशन पे, है ना। सबसे नीचे जाओगे तो मैक्सिमम फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा, और कितना लगेगा मैंने याद है आपको बताया था एम ओमेगा स्क्वायर ए, यानी कि यहाँ से आप ये भी लिख सकते हो, आपने इसका फॉर्मूला पढ़ा था अगर आपको याद हो, आपने पढ़ा था के ए। फिर मैंने आपको मैक्सिमम एक्सेलरेशन पढ़ाया था अगर आपको याद हो, हाँ सर अब तो हमें याद है ओमेगा स्क्वायर ए, है ना, इसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन होगा ओमेगा स्क्वायर ए। ये ऊपर वाली पोजीशन पे क्यों मैं चर्चा कर रहा हूं, क्योंकि अगर आप ब्लॉक को देखो ध्यान से, आप यहां खड़े ऊपर वाली पोजीशन पे, यहां अगर उसने बोला है पिस्टन और ब्लॉक अलग हो जाते हैं तो सेपरेट होने का क्या मतलब है, अगर वो अलग हो जाते हैं तो यहां कोई नॉर्मल रिएक्शन नहीं होगा। नॉर्मल कितना हो जाएगा आपका बोलो, जीरो। नॉर्मल का मतलब क्या होता है? नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स है, जब चीजें एक दूसरे को टच करती हैं तभी तो लगता है, अगर वो अलग हो गए तो नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा? जीरो। तो ऐसे केस में आप बोलोगे सर इसका एक्सेलरेशन नीचे है, आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ, आप कौन से फ्रेम में हो? आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो, तो आप कहोगे सर ऊपर एक सूडो फोर्स लगेगा, ऑब्जेक्ट का मास इंटू एक्सेलरेशन, और नीचे लगेगा एम जी, है ना। तो आप बोलोगे अच्छा ये एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे, बिल्कुल। एम ए किसके इक्वल हो जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे एम जी, और आपको पता है यहाँ एक्सेलरेशन मैक्सिमम है, कितना एक्सेलरेशन है आप जानते हो, आप कहोगे एम से एम तो कट जाएगा और एक्सेलरेशन हमारा मैक्सिमम है वो कितना है ओमेगा स्क्वायर ए, क्या हो जाएगा वो जी के इक्वल। तो अगर आप यहाँ से अपना एम्पलीट्यूड निकाल रहे हो तो जी बाय ओमेगा स्क्वायर, जी की वैल्यू हम 10 लेंगे और ओमेगा कैसे लेंगे, टाइम पीरियड हमें पता है 1 सेकेंड है ना, टाइम पीरियड हमें पता है 1 सेकेंड, तो ओमेगा को आप लिखते हो 2 पाई बाई टी है ना, तो 2 पाई आ जाएगा आपका ओमेगा। तो आप कहोगे ठीक है, यहाँ से हम लिख देंगे 4 पाई स्क्वायर है ना, 2 ओमेगा का स्क्वायर हो जाएगा कितना, 4 पाई स्क्वायर। और आप जानते हो pi square approximately, pi square जो होता है, पाई स्क्वायर की जो वैल्यू है 3.14 है ना बच्चे, 3.14 का स्क्वायर अप्रोक्सीमेटली ये 10 के इक्वल होता है। तो यहाँ से पाई को इससे काटो, बचेगा 1/4, तो ये आ जाएगा 0.25। आया समझ में अच्छी तरीके से, ये कितना आ जाएगा आपका 0.25। तो एक ये सवाल थोड़ा सा अच्छा सवाल है, जेई में आता है ऐसा, बट नीट में नहीं आ सकता ऐसा किसी ने नहीं कहा, ये नीट में भी आ सकता है, जेई में आ सका है तो नीट में भी आ सकता है, जेईई मेंस के लेवल का सवाल है तो नीट में भी आ सकता है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से? डेफिनेटली इसका आप जवाब देख सकते हो, बहुत सिंपल है। अगर मैं आपको रिकैप दूं जल्दी से जल्दी से बताऊं कि इसमें क्वेश्चन में क्या किया गया है। कॉन्टैक्ट हमेशा आप याद रखना कहां छूटेगा, यहां नहीं छूटेगा, नीचे वाले पे नहीं छूटेगा। नीचे वाले पे क्यों नहीं छूटेगा? क्योंकि यहां नॉर्मल जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आप यहां खड़े हो गए तो सूडो, क्योंकि एक्सेलरेशन आपका ऊपर है, सूडो नीचे लगेगा, एमजी भी नीचे सूडो भी नीचे, तो नॉर्मल जीरो नहीं हो सकता। यहां एक्चुअली नॉर्मल मैक्सिमम लगेगा, यहां नॉर्मल जीरो हो सकता है जब आप सबसे ऊपर होगे, क्योंकि अब आप देखो यहां नॉर्मल जीरो है, आप पे सूडो फोर्स ऊपर क्यों लग रहा है? क्योंकि आपका एक्सेलरेशन कहाँ है, आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हो, एक्सेलरेशन नीचे तो सूडो ऊपर, एमजी नीचे, दोनों ने एक दूसरे को बैलेंस किया, नॉर्मल की जरूरत ही नहीं है। तो यहां से आपने देखा दोनों दोनों फोर्सेस बैलेंस हुए, ओमेगा स्क्वायर ए जी के इक्वल आया और फिर आपने ए निकाल लिया। ठीक है, इसका आंसर आ गया 0.25। अगले सवाल पे जाते हैं, 2021 का सवाल है, एक बार इसको तो देखना ही बनता है भाई। ये कह रहा है spring is stretched by 5 centimetre by a force of 10 newton, the time period of the oscillation of a mass 2 kg। अब इस सवाल को कैसे करें, सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, लॉजिक लगाओ, थोड़ा सोचने का मैं टाइम देता हूं आपको, लगाओ दिमाग कैसे करना चाहिए।
सोचा कुछ? कुछ लगा दिमाग में, कुछ गया? कैसे निकालना चाहिए सोचो, क्या करना चाहिए आप कहोगे सर देखो भाई सवाल के हिसाब से यहाँ हमें ये दिया हुआ है, फोर्स दिया है, तो F is equals to minus K X use कर सकते हो क्या, ठीक है ना, क्योंकि भाई टाइम पीरियड तो आपको पता है two pi by omega, but यहाँ से ओमेगा निकालने का और कोई तरीका नहीं मिल रहा है ना। तो आप बोलोगे सर ओमेगा को तो डेफिनेटली हमें रूट के बाई एम डालना पड़ेगा, या फिर टाइम पीरियड का डायरेक्टली फॉर्मूला भी लिख सकता हूँ टू पाई एम बाई के, ठीक है ना, ये फॉर्मूला मैं लिख सकता हूँ। तो अगर मैं ध्यान से देखूँ क्या करूँ भाई, अब जल्दी से बोलो अब क्या करूँ। यहाँ से मुझे एफ दे रखा है कितना, टेन, और यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, सिर्फ मैं मैग्नीट्यूड ले रहा हूँ, वैसे तो माइनस के एक्स होता है क्योंकि मुझे के की वैल्यू निकालनी है, तो के मुझे निकालना है सर, हमने यहाँ लिख दिया के, और एक्स की वैल्यू कितनी है भाई, एक्स की वैल्यू कितनी है फाइव सेंटीमीटर, यानी कि five into ten raise to the power minus two. तो यहाँ से जो अपना के आ गया वो आ गया ten by five into ten raise to the power minus two, यानी कि आ गया टू और ऊपर चला जाएगा, ये आ गया अपना टू हंड्रेड न्यूटन पर मीटर। ये अपने के की वैल्यू आ गई भाई, अपना के आ गया। अब तो सिंपल है ना, अब तो टाइम पीरियड निकालने में ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। क्या आ जाएगा सर टू पाई रूट मास हमें दिया है टू के जी और एम हमें कितना दिया है टू हंड्रेड, एम कितना दिया है टू हंड्रेड, तो यहां से आ जाएगा टू पाई और वन बाय हंड्रेड, यानी कि टू पाई बाय टेन, यानी कि पाई बाय फाइव। अब देख सकते हो यहां से आंसर आ जाएगा आपका पाई बाय फाइव। और अगर आप ध्यान से देखो पॉइंट्स में दिया है तो आप पाई बाय टेन में ही छोड़ दो, सॉरी अगर आप यहाँ ध्यान से देखो टू पाई बाय टेन को भी निकाल सकते हो, two into three point one four by ten, तो आप देख सकते हो ये आ जाएगा six point two eight divided by ten, यानी zero point six two eight, ये अपना आंसर हो जाएगा। पाई की टर्म में दिया होता तो मैं पाई बाय फाइव लिख देता, बट पॉइंट्स में निकाला हुआ है तो आप देख सकते हो जीरो पॉइंट सिक्स टू एट इसका फाइनल जवाब आ सकता है। बिल्कुल ऑप्शन थ्री इसका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, चलो सिंपल सवाल दो हज़ार बीस में, फिर मैं आप लोगों को आधा मिनट देता हूं सोचने के लिए, सोच लो क्या जवाब होना चाहिए, सोचो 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 जल्दी से, फटाफट सबको आंसर करना है, लगाओ दिमाग, क्या होगा क्या होगा जल्दी बताओ, सोचो कैसे करें सवाल पे अप्रोच कैसे करें। Phase difference between displacement and acceleration, कोई रिलेशन है क्या? एक्सेलरेशन को मैं माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स लिखता हूं, इसका क्या मतलब होता था माइनस साइन का? मैंने आपको बताया था कि एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट है एक दूसरे के, यानी कि अगर एक्सेलरेशन इधर है तो डिस्प्लेसमेंट इधर होगा, है ना, अगर एक्सेलरेशन इधर है तो डिस्प्लेसमेंट इधर होगा, और अगर डिस्प्लेसमेंट इधर है तो एक्सेलरेशन इधर होगा, अगर डिस्प्लेसमेंट ऊपर है तो एक्सेलरेशन नीचे होगा, अगर डिस्प्लेसमेंट नीचे है तो एक्सेलरेशन ऊपर होगा। तो इनमें हमेशा जो एंगल आता है वो कितना आएगा, इन दोनों के बीच में जो एंगल है, जो इनका डिफरेंस है वो कितना आएगा, 180 डिग्री का, यानी कि ये एक दूसरे के एंटी पैरेलल हैं। तो वही यहाँ हम लोगों को लिख लेना चाहिए कि भैया यहाँ 180 डिग्री यानी कि पाई रेडियन का फेज डिफरेंस होगा। सिंपल, देख सकते हो आप। आगे बढ़ सकते हैं। ये सवाल अगर आपका हो गया तो आप लोग लिख सकते हो नॉट जीरो क्यों आंसर आएगा भाई, इसका आंसर आएगा डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन में पाई, यानी कि इसका आंसर होगा 4। सही कर लेते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं है। आज क्या चक्कर है भाई, सारे आंसर ऊपर नीचे कैसे हो गए, मुझे लगता है कुछ दिक्कत हो गई है, है ना। कोई दिक्कत नहीं है, बट हमें तो आंसर पता है ना, इसका आंसर पाई आएगा या जीरो आएगा। अगर आप ध्यान से देखोगे इसका आंसर क्या आएगा आपका, पाई रेडियन। कितना आएगा बोलो, पाई रेडियन, यानी कि 180 डिग्री। आया हुआ सवाल है, मुश्किल नहीं है, है ना। आगे बढ़ सकते हैं, आगे चर्चा कर सकते हैं। Combination of two S H M. Combination में मैं पहले ध्यान से पढ़ाऊंगा, बड़े ध्यान से समझना। इस तरीके के सवाल बार-बार आए जाते हैं। अगर आप ध्यान से देखो, मान लो दो एस एच एम हो रहे हैं, है ना, इनका कॉम्बिनेशन क्या है। मान लो अगर आपको एक्स वन दिया हुआ है कुछ A one sine omega T, पर फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए, वही वाले सवाल हमारे सिलेबस का पार्ट है, वैसे और दूसरे भी आ सकते हैं बट वो आते नहीं है। और ये दे रखा है हमारा कुछ ओमेगा टी प्लस फाइव, है ना, ये हमारा हो गया एक्स टू, ठीक है ना। अब फाइव पॉजिटिव नंबर है, तो आप देख सकते हो यहाँ दोनों को अगर मुझे ऐड करना है तो एक नया एक्स बनेगा, जिसको आप लिख सकते हो A one plus A two. क्या लिख सकते हो, A one plus A two, जैसे इंटरफेरेंस करते थे वेव्स में, बिल्कुल वैसा ही है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, आप देख सकते हो एंगुलर फ्रीक्वेंसी दोनों की कैसी है, सेम। ऐसे में अगर आप निकालोगे, यहां से एक्स निकालोगे तो आप लिख सकते हो A one sine omega T plus A two sine omega T plus phi. अब इससे जो एक नई वेव बनेगी, वेव नहीं बेसिकली एस एच एम बनेगा, उसका एम्पलीट्यूड होगा कुछ ए, और यहां हम कुछ लिख सकते हैं साइन ओमेगा टी प्लस कुछ नया फेज अल्फा। बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये ए निकालना, हमें एम्पलीट्यूड डिस्कस करना है एस एच एम में क्या बनेगा। तो ए का फॉर्मूला बिल्कुल आप ध्यान से देखना, इनमें से ज्यादा फेज किसका है पहले ये सोचो, एक्स टू और एक्स वन में से फेज ज्यादा किसका है। आप बोलोगे सर एक्स वन का तो ओमेगा टी है और एक्स टू का ओमेगा टी प्लस फाइव है, किसका फेज ज्यादा है, एक्स टू का या एक्स वन का? एक्स टू का, है ना। तो आप इसको थोड़ा ऐसे ड्रॉ करो, आप मान के चलो भाई ये हमारा एक्स टू वाला है और सॉरी एक्स वन वाला है, ये हमारा एक्स टू वाला है, इनके बीच में जो फेज डिफरेंस है वो कितना है बोलो, फाइव का, यानी कि ये मेरा ए वन है और ये क्या है मेरा ए टू, जैसे वेक्टर्स में होता है, ये हमारा ए वन है और दूसरा वाला कितना है हमारा ए टू, ए टू का जो फेज है वो ज्यादा है, कितना ज्यादा है बोलो, फाइव ज्यादा है। तो जैसे वेक्टर में रिजल्टेंट लिखते थे ना, वैसे ही इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा वो आएगा, वो आएगा root of A one square plus A two square plus two A one A two और cos of phase difference, phase difference इसमें फाइव है, कॉस ऑफ फेज डिफरेंस, और इस केस में जो हमारा फेज डिफरेंस है वो कितना है, फाइव है। तो कहने का मतलब है ये फॉर्मूला अपने को याद होना चाहिए। क्या ये वेक्टर है? वेक्टर है नहीं, पर ये बिल्कुल वेक्टर की तरह ही ऐड होता है, तो आपको घबराना नहीं है, इसका डेरिवेशन नहीं करना, आपको याद रखना है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूं, एक सिंपल सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज एक्स वन दे रखा है थ्री साइन ओमेगा टी और मैंने आपको एक्स टू दिया मान लो four sine omega t plus sixty degree. तो आपसे मैं पूछूं इनका जो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आएगा वो कितना आएगा, तो आप सिंपली लिख सकते हो A is equals to three का स्क्वायर प्लस फोर का square, A one square plus A two square plus two times A one A two, यानी कि three plus three into four into cos sixty degree. ये हमारा एम्पलीट्यूड आएगा, यानी कि इस सवाल में आंसर आ जाएगा, ये आ जाएगा नाइन प्लस सिक्सटीन प्लस ये आ जाएगा कितना ट्वेंटी फोर, और कॉस सिक्सटी होता है वन बाय टू, तो यानी कि ट्वेल्व। तो आपको ऐड करना पड़ेगा nine plus sixteen plus twelve, nine plus sixteen plus twelve, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट प्लस नाइन, है ना, तो ये हो जाएगा थर्टी सेवन, ठीक है ना, ये आ जाएगा आपका थर्टी सेवन, ठीक है ना। इस तरीके से आप इस सवाल को सॉल्व कर सकते हो अगर आपको ऐसा कोई सवाल दिख जाए, है ना। यहां इनके बीच में फेज डिफरेंस कितना था बोलो, सिक्सटी डिग्री। कितना फेज डिफरेंस था बोलो, सिक्सटी डिग्री था। आया समझ में? अब एक बार ऐसा सवाल आ जाए, सोचो अगर मैं आपसे बोलूं, अब अगर आपको बोल दे एक्स वन आपको दे दे, सब, सब ध्यान से देखना, एक्स वन दे दे आपको three sine omega t plus thirty degree, है ना, और एक्स टू अगर आपको दे दे फोर साइन ओमेगा टी और कितना दे दे आपको, मान लो प्लस फिफ्टीन डिग्री दे दे, ठीक है ना, मान लो ट्वेंटी डिग्री दे दे, फिफ्टीन से आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो मैं कितना ले लेता हूं, एक काम करो ट्वेंटी डिग्री ले लेता हूं, ठीक है ना, मैंने ले लिया यहां से ट्वेंटी डिग्री। अब ऐसे केस में आप कहोगे सर यहां कैसे करें, यहां तो आपने कुछ ऐड में दिया नहीं था पर यहां दे दिया आपने, तो ऐसे केस में भी घबराना नहीं है। आप ये सोचो इनमें से एक्स वन का फेज ज्यादा है या एक्स टू का, पहले ये देखो एक्स वन का ज्यादा है या एक्स टू का, देखो डेफिनेटली सर यहां से जो फेज ज्यादा है वो किसका ज्यादा है बोलो, एक्स वन का ज्यादा है। तो इसका मतलब इसको आप क्या बोलोगे, ये ज्यादा एम्पलीट्यूड हो गया, मतलब ये अगर आप ध्यान से देखोगे यहां आप लोगों के पास ए वन ए टू लेते थे, ये ए वन ए टू आप ले सकते हो, बट यहाँ जो फेज ज्यादा है वो इसका है। और हम लोगों को क्या रखना होता है, फाई का जो मतलब होता है वो फेज डिफरेंस होता है, वो फेज नहीं होता, वो क्या होता है बोलो, फेज डिफरेंस। तो हमारे इस केस में जो फेज डिफरेंस है वो थर्टी और ट्वेंटी का जो फेज डिफरेंस आएगा वो आएगा टेन डिग्रीज, यानी कि यहां से जो फॉर्मूला होगा वो होगा थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का square plus two into three into four into cos of ten degrees.
आ रहा है समझ में? कॉस ऑफ 10 डिग्री, वो अलग बात है कॉस 10 आप निकाल नहीं पाओगे, आपको आंसर यहीं छोड़ना पड़ेगा, पर हाँ इस तरीके से भी सवाल आ सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ प्रीवियस ईयर में कैसे आए हैं और इजी सवाल कैसे बनते हैं जो आप लोगों के एग्जाम में आते हैं, वो ये है। जैसे कि ये पहला सवाल आपको सीधा ही दे रखा है, displacement of a particle in S H M is x is equal to 3 sine 20 pi t plus 4 cos 20 pi t, it's amplitude of oscillation. तो आप लोग पहले तो ये ध्यान से देखो, यहाँ साइन है और यहाँ कॉस है। ये मत सोचना कि सर यहाँ तो कोई फेज डिफरेंस ही नहीं है, आधे बच्चे सोच रहे होंगे यहाँ तो फेज डिफरेंस ही नहीं है, पर अगर आप ध्यान से देखोगे फेज डिफरेंस देखने के लिए आपको दोनों को साइन में या दोनों को ही कॉस में लिखना है। तो आप लोग कहोगे अच्छा इसको रीराइट करना पड़ेगा, ये हो जाएगा 3 साइन 20 पाई टी, है ना, प्लस यहां से आ जाएगा 4 साइन 20, एक सेकेंड, वन सेकेंड, ये पेन भी चलता है बीच में रुक जाता है, ठीक है ना, 20 पाई टी प्लस 90 डिग्री। ये क्यों आया? क्योंकि आपको पता है cos 90 plus theta sine theta होता है। तो यहां सॉरी, अ, cos 90 plus theta नहीं, sine 90 plus theta cos theta होता है। मैंने उल्टा बोल दिया था, सॉरी, उसको रिपीट करता हूं। Sine 90 plus theta cos theta होता है, तो मैंने वही किया है, sine 2 pi t plus 90। इसको देखोगे तो इसको आप दोबारा से ये कॉस लिख सकते हो। तो अब आप देखो ध्यान से, अब आप कहोगे सर इसका फेज ज्यादा है, आप देख सकते हो इसका फेज टू ट्वेंटी पाई टी है, उसका 20 pi t plus pi by two है, यानी कि यहां जब आप एम्पलीट्यूड निकालोगे, यहां से लिखोगे 3 का स्क्वायर प्लस 4 का square plus 2 into three into four और cos of pi by two या 90 डिग्री। और आपको पता है ये आपके मजे आ गए, लॉटरी लग गई है, पता है क्यों? क्योंकि कॉस 90 होता है 0, तो यानी कि ये वाली टर्म तो कितनी हो जाएगी 0, तो यहां से सिर्फ आएगा 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर, यानी कि 9 प्लस 16 बोले तो 5। तो यहां से जो आपका आंसर आएगा वो आएगा 5 सेंटीमीटर, आप देख सकते हो, ठीक है, आया समझ में? ओके, 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर आएगा, 4 नहीं आएगा बच्चा, 5 आएगा। I think आज सारे आंसर बिल्कुल गलत हो गए हैं, है ना? <laughs> ठीक है, हमारे सही आ रहे हैं, ठीक है ना। ओके, ऐसा हो जाता है कभी-कभी आंसर की भी आगे पीछे हो जाती है तो रिजल्ट गलत हो जाता है, बट यहाँ गलत नहीं होगा क्योंकि हम बैठे हैं, अभी हम हैं, सर हैं यहाँ, नो वरीज, ठीक है। सर साथ के साथ बदलते रहेंगे, अगर कोई भी आंसर में दिक्कत होगी तो मैं यही चेंज कर दूंगा ताकि आप तक आंसर सही पहुंचे, घबराना नहीं अपने को, ठीक है, सॉल्व करना आना चाहिए। अगला सवाल अगर आप ध्यान से देखो, यहां उसने बोला है when two displacement are represented by a sin omega t plus y two b cos omega t। अब ये सिंपल है, देखो ध्यान से, a sin omega t b cos omega t, 2015 में क्वेश्चन आया है, सेम वैसा ही सवाल है, इनके बीच में फेज डिफरेंस कितना होगा जल्दी से बताओ।
कितना होगा? जीरो या पाई बाई टू? अरे यार पहले आप y2 को क्या लिखोगे? अरे हाँ सर, इसमें y2 को हम लिख सकते हैं बी ऑफ, फिर हम लिख सकते हैं, चल जा भाई pen, B of sine omega t plus pi by two, sine omega t plus pi by two, यानी कि ये बन जाएगा 90 डिग्री का फेज डिफरेंस। तो, तो फिर सिंपल है ना, अभी हमने एम्पलीट्यूड निकालने का तरीका देखा था, यहाँ से आएगा A square plus B square plus two A B cos 90, cos 90 zero, तो यही आ जाएगा। आया समझ में? अगर मान लो, देखो ये तो बहुत इजी है, इसका जवाब तो आप देख के बता दोगे सर यहाँ से कैसा होगा, हाँ ये आ जाएगा हमारा आंसर। अरे सॉरी सॉरी ये नहीं, कौन सा टिक कर रहा हूँ, ये आ जाएगा हमारा answer, simple harmonic with amplitude root of A square plus B square, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो सिंपल वाला है। बट अच्छा क्वेश्चन ये बनता, मान लो आपको ऐसे देते y is equals to A sine omega t, है ना, plus B cos omega t, और कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए कोई कांस्टेंट दे देता है, मान लो प्लस सी दे दिया, सी कांस्टेंट दे दिया, तो एम्पलीट्यूड में कोई फर्क नहीं पड़ेगा बेटा। ये जो तीसरा वाला नंबर है इसके साथ साइन कोस कुछ भी नहीं लगा, तो आप लोगों का एम्पलीट्यूड अभी भी कितना रहेगा, अगर मैं एम्पलीट्यूड पूछूँ सेम रहेगा, इसको याद रखना। प्लस माइनस कुछ भी कर दूँ यहाँ एम्पलीट्यूड नहीं बदलेगा, क्योंकि साथ में साइन कोस कुछ भी नहीं लगा है ना, साइन कॉस कुछ नहीं लगा तो एम्पलीट्यूड आपका यही रहेगा, root of A square plus B square, ये अपने को याद रखना है, ठीक है ना। Uniform circular motion versus SHM, uniform circular motion और एसएचएम बहुत एक दूसरे से आपस में मिलते जुलते हैं, रिलेटेड हैं। बट आप कहोगे सर ये तो बहुत गलत बात है ना, आपने बोला था सर्कुलर मोशन तो ऑसिलेशन होता ही नहीं है, फिर आप बोल रहे हो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और एसएचएम, इनको कंपेयर कर सकते हो, क्यों ऐसा कह रहे हैं अभी देखते हैं। बड़े ध्यान से समझना। मान लो सर्कल में मोशन हो रहा है, यानी कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो रहा है, ठीक है ना। मान लो भाई ये अपनी वाई एक्सिस, ये अपनी वाली एक्स एक्सिस, इसको अपने बोला एक्स एक्सिस, इसको हमने बोला वाई एक्सिस, ठीक है ना, इसको हमने वाई एक्सिस और इसको बोला हमने अपनी एक्स एक्सिस। अब इसके बाद बड़ा ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट बात समझना। मान लो कोई ऑब्जेक्ट ऐसे सर्कल में घूम रहा है ना, ये ऑब्जेक्ट ऐसे सर्कल में घूम रहा है, क्लॉक या एंटी क्लॉक वो आप पे डिपेंड करता है, आप जैसा मानना चाहो। मैंने माना, मेरा मन किया, मैंने बोला मैं तो क्लॉक ही बोलूँगा, ठीक है। अब इसकी जो रिफ्लेक्शन है, जो शेडो एक्स एक्सिस पे, वो कैसे जाएगी? देखो इसकी शेडो अभी यहाँ होगी, जब ये यहाँ पहुँच जाएगा तो इसकी शेडो यहाँ होगी, जब ये यहाँ पहुँच जाएगा तो शेडो यहाँ होगी, जब यहाँ पहुँच जाएगा तो शेडो का क्या मतलब है, तो यहाँ खुद ही पहुँच गया। फिर जब ये यहाँ आएगा तो शेडो फिर यहाँ आ जाएगी, जब यहाँ आएगा तो शेडो इधर आएगी, यहाँ आएगा तो इसकी शेडो ऊपर की तरफ आएगी, यहाँ आएगा तो फिर इधर आएगी। इसको प्रोजेक्शन कहते हैं, मतलब पार्टिकल का प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पे ले रहा हूँ, पहले यहाँ का यहाँ, फिर इधर का इधर, फिर इधर का इधर, इधर का इधर, फिर नीचे आ जाएगा तो दोबारा एक्स एक्सिस पे इधर, फिर इधर, फिर अगर आप ध्यान से देखो इधर, इधर, फिर इसका मतलब अगर आप सिर्फ एक्स एक्सिस को देखो आपको लगेगा पार्टिकल आगे जा रहा है, पीछे जा रहा है, आगे जा रहा है, पीछे जा रहा है। वैसे पार्टिकल सर्कल में घूम रहा है, बट इसकी जो शेडो है, प्रोजेक्शन है एक्स एक्सिस पे, वो कुछ आपकी ऑसिलेशन कर रही है, आगे पीछे टू एंड फ्रो मोशन कर रही है।
बात समझ में आ रही है? सेम चीज आप वाई एक्सिस पे भी कर सकते हो। इसका प्रोजेक्शन अभी यहाँ आएगा, जब पार्टिकल यहाँ होगा तो प्रोजेक्शन यहाँ होगा, जब पार्टिकल यहाँ होगा तो प्रोजेक्शन यहाँ होगा। तो आप देख सकते हो पार्टिकल यहाँ भी एसएचएम करेगा। जब पार्टिकल यहाँ पहुँच जाएगा फिर प्रोजेक्शन यहाँ, जब पार्टिकल यहाँ तो यहाँ, जब पार्टिकल यहाँ यहाँ। तो इसका मतलब है जो इसका प्रोजेक्शन है एक्स और वाई एक्सिस पे, अगर मैं इसका कंपोनेंट ले लूँ या प्रोजेक्शन ले लूँ तो उसको अगर आप ध्यान से देखोगे वो आपका ऑसिलेशन करेगा, ठीक है ना। अब, अब बड़े ध्यान से बात समझते हैं, इसके आगे क्या कर सकते हैं हम अच्छे से केस समझते हैं। सबसे पहला केस मैं मान लेता हूं आपका पार्टिकल यहां है और मान लो t is equal to zero पे, मतलब स्टार्टिंग से यहीं है बच्चे, स्टार्टिंग से कहाँ है यहां, तो आपको उसने कुछ एंगल दे दिया, लेटर से आपको बोल दिया ये एंगल कितना है फाइव, कितना एंगल दिया बोलो फाइव। तो स्टार्टिंग से आपका पार्टिकल यहां है। अब इसका वाई प्रोजेक्शन कितना होगा, आपको कहोगे अच्छा इसका वाई कंपोनेंट लेना है, यही तो इसका वाई प्रोजेक्शन होगा, यानी कि मैं इसी को वाई कह रहा हूं, इसका वाई कंपोनेंट यानी कि वाई प्रोजेक्शन। तो आप कहोगे तो सिंपल है सर, इसका जो रेडियस होगा पार्टिकल का वो आर है, यानी कि मैं वाई को लिख सकता हूं आर कॉस फाई, यानी कि ये, ये कितना लिखा जा सकता है बोलो आर, फिर कितना लिखा जा सकता है आर, फिर कितना लिख सकते हैं हम कॉस, और हम इसको क्या लिख सकते हैं फाई, आर कॉस फाई, इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। बट मैंने बोला मान लो ये टाइम के साथ आगे जा रहा है, सोचो अगर ये टाइम के साथ आगे बढ़ता जा रहा है, ये धीरे धीरे यहाँ बढ़ रहा है, तो थोड़ी देर बाद किसी टाइम पे वो यहाँ पहुँच जाएगा, तो ये एंगल भी बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा डिपेंड करता है किस स्पीड से जा रहा है। मान लो ओमेगा से जा रहा है तो कितना बढ़ जाएगा ओमेगा टी, है ना, क्योंकि डिस्टेंस जैसे होता है स्पीड इंटू टाइम, वैसे एंगल होता है ओमेगा इंटू टी। तो पहले वो फाइव एंगल बना रहा था वाई एक्सिस से, टी टाइम बाद कितना एंगल बनाएगा ओमेगा टी एक्स्ट्रा हो जाएगा, तो टोटल एंगल कितना हो जाएगा, आपसे मैं पूछूँ टोटल एंगल कितना हो जाएगा फाइव प्लस ओमेगा टी, कितना हो जाएगा बोलो फाइव प्लस ओमेगा टी। तो मुझे यहां क्या लिख देना चाहिए फाइव प्लस ओमेगा टी, मतलब मैं वाई एक्सिस पे इसका पोजीशन देख रहा हूं वाई एक्सिस पे, आप देखो जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा आप देख सकते हो इसका कंपोनेंट चेंज होता जाएगा, ये हो जाएगा R cos phi plus omega T. अच्छे से समझ में आ रहा है, ये इसका प्रोजेक्शन है, ये इसकी वाई एक्सिस पे इक्वेशन हो गई। यहां आप फाई को क्या बोल सकते हो, फाई वो एंगल है जो t is equal to zero पे बन रहा है। तो ये कुछ कुछ एसएचएम जैसी इक्वेशन ही बन गई, ये ऑसिलेशन वाली इक्वेशन ही बन गई। आप बोलो सर एक्स कंपोनेंट भी लिख सकते हैं, मैंने कहा हाँ ठीक है, एक्स कंपोनेंट को लिख दोगे R sine phi plus omega T, simple, बिल्कुल एसएचएम जैसी इक्वेशन बन रही है ना। क्या पार्टिकल एसएचएम कर रहा है? नहीं, पार्टिकल सर्कल में है, पीरियोडिक मोशन कर रहा है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, ओमेगा कांस्टेंट है, ओमेगा कांस्टेंट है, कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूम रहा है, पार्टिकल एसएचएम बिल्कुल नहीं कर रहा, पर उसका जो प्रोजेक्शन है ना सर, जो उसका एक्स और वाई डायरेक्शन में है, वो एसएचएम में, हमें उसकी इक्वेशन ढूंढनी होती है।
अब आप बोलोगे सर यहाँ ओमेगा क्या होगा? मैंने बोला अगर आपको इसका टाइम पीरियड पता है, पार्टिकल घूम फिर के वापस जिस टाइम में आता है, यानी कि अगर आपको क्वेश्चन में टाइम पीरियड मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा सर। क्यों? टाइम पीरियड मिल जाएगा तो सर मजा आ जाएगा, क्योंकि ओमेगा को हम लिख देंगे टू पाई बाई टी, है ना। तो टू पाई बाई टी हमारा क्या हो जाएगा, अगर आप ध्यान से देखोगे ये अपना टाइम पीरियड हो जाएगा। कोई घबराने वाली बात, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और इंपॉर्टेंट बात, यहाँ जो रेडियस है ना सर्कल का, आप देखो ध्यान से, यहाँ जो सर्कल का रेडियस है वो एम्पलीट्यूड की तरह काम कर रहा है। रेडियस जो भी आपका सर्कल है वो क्या काम कर रहा है, एम्पलीट्यूड का काम कर रहा है। तो अगर आप ध्यान से देखो, आप इसको सर्कुलर मोशन को बिल्कुल एसएचएम से रिलेट कर रहे हो, पर सर्कुलर मोशन एसएचएम होता नहीं है, पर एक्स और वाई डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है वो एसएचएम होता है। तो आपने यहाँ से देखा ये एंगल आपको फाई दिया था, टाइम के साथ ये एंगल बढ़ रहा है ना, आप देखो जैसे जैसे आगे जाएगा टाइम के साथ एंगल बढ़ रहा है, इसलिए फाई प्लस ओमेगा टी आया, ठीक है ना। चलो और समझते हैं। अगर ये उल्टा दिया होता सर, मान लो सर ऐसे दिया होता, मान लो दोबारा से एक सर्कल बना दिया मैंने, है ना, दोबारा से एक सर्कल बना दिया मैंने, ठीक है ना। अब इस सर्कल को दोबारा देखो, मैंने बोला नहीं अब ना पार्टिकल यहाँ तो था बट ये ऐसे घूम रहा था, कैसे घूम रहा था, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा था। तो मैंने मान लिया चलो भाई ये वाला एंगल अपना कितना है बोलो फिर से, ये अपना एंगल है फाई, और ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा था, ये मेरी वाई एक्सिस है और ये मेरी कौन सी है एक्स एक्सिस, और ओमेगा से जा रहा है। अब मुझे बताओ वक्त के साथ ये एंगल फाई बढ़ रहा है या घट रहा है? जैसे जैसे टाइम बीतेगा, जैसे जैसे टाइम बीतेगा ये फाई एंगल बढ़ेगा या घटेगा, क्योंकि ये एंटी क्लॉक जा रहा है। कैसे जा रहा है बोलो, कैसे दिख रहा है आपको जाता हुआ बोलो? एंटी क्लॉक, पहले वाले केस में तो क्लॉक था तो फाई बढ़ रहा था, आप कहोगे नहीं सर थोड़ी देर बाद तो ये यहाँ आ जाएगा, ये ये वाला एंगल कवर करेगा ओमेगा टी, मतलब ये एंगल कम होता जाएगा। पहले फाई था बट वक्त के साथ कम होगा, यानी कि अगर आप इसका वाई लिखोगे तो आप बोलोगे वाई आ जाएगा जो भी रेडियस है इनटू कॉस, और क्या आ जाएगा बोलो, अगर आप ध्यान से देखोगे यहां से आ जाएगा फाई माइनस ओमेगा टी, क्योंकि टाइम के साथ ये फाई कम हो रहा है। और अगर आप एक्स को देखोगे तो ये आ जाएगा R sine phi minus omega T, ठीक है ना। अब जो भी दोनों केसेस में मैंने इनिशियल एंगल लिया था वो हमने वाई एक्सिस से लिया था, एक्स एक्सिस से नहीं, ठीक है ना, ध्यान रखना। इस तरीके से आप इस इक्वेशन को लिख सकते हो। अगर ये एंगल फाई मेरा एक्स एक्सिस से होता तो आप कंपोनेंट लेके इक्वेशन को बदल सकते थे, बट यहां आपकी इक्वेशन यही आएगी। एक सवाल देखते हैं तो थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। सर कोई सवाल हो ना तो चीजें ज्यादा समझ में आती है, मुझे भी ज्यादा तभी समझ में आती है जब सवाल देता हूं मैं, ठीक है ना, और मैं समझा भी ज्यादा तब पाता हूं जब सवाल आता है। तो सवाल से ही करते हैं, देख लेते हैं भैया 2019 में क्या क्वेश्चन पूछा गया। आप देखो ध्यान से, 2019 में ऐसा ही सवाल आया सर्कुलर मोशन का, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का, कि भैया एक ऑब्जेक्ट है सर्कल में घूम रहा है, है ना। अब देखो वो सारी जरूरतमंद चीजें इसने दे दी। उसने देखो t is equals to zero पे हमें बता दिया कि पार्टिकल कहाँ है। देखो कहाँ बताया पार्टिकल को t is equals to zero पे, भाई ये रहा पार्टिकल अपना t is equals to zero पे यहाँ है। ओके, और क्या दे दिया? रेडियस दे दिया, यानी कि हमें रेडियस मिल गया, यानी कि हमें एम्पलीट्यूड मिल गया, क्योंकि हमें पता है रेडियस ही हमारा एम्पलीट्यूड होता है इस केस में। हाँ मतलब एम्पलीट्यूड आ गया थ्री मीटर। और क्या पता है हमें sir time period capital T दे रखा है, कैपिटल टी का मतलब टाइम पीरियड है। अरे सर ये तो मजा आ गया, ओमेगा आ गया हमारा टू पाई बाय टी, यानी कि टू पाई बाय फोर, यानी कि पाई बाय टू। अरे वाह, अपना ओमेगा भी आ गया। अब क्या रह गया? अब आपको इसकी इक्वेशन पहचाननी है, है ना। अगर आप ध्यान से देखो आपके केस में अगर पार्टिकल यहाँ होता है, इसको हम बोलते हैं फाई, तो हमारे केस में तो फाई जीरो है ना, क्योंकि t is equal to zero पे कोई एंगल बन ही नहीं रहा। फिर एंगल बढ़ रहा है क्योंकि ये क्लॉक जा रहा है, एंगल बढ़ रहा है, क्लॉक जा रहा है, तो y is equal to मैं क्या लिख सकता हूँ, जो भी आपका एम्पलीट्यूड है, एम्पलीट्यूड कितना है, रेडियस, यानी कि थ्री, और फिर क्या आएगा cos phi plus omega t, ये आना चाहिए। हमारे केस में अगर आप ध्यान से देखोगे, हमारे केस में फाई तो है ही नहीं, और ओमेगा की वैल्यू कितनी है अगर आप ध्यान से देखोगे, पाई बाय टू है, मल्टीप्लाई बाय टाइम, तो यानी कि अपनी इक्वेशन बननी चाहिए three cos pi by two into T. देखो जरा कोई जवाब है जो मैच कर रहा है, देखो ध्यान से, क्या ये मैच कर रहा है? आप देख सकते हो, आसानी से देख सकते हो, ये इससे मैच कर रहा है, तो ये इसका फाइनल जवाब होगा। समझ में आ गया अच्छी तरीके से? टाइम पीरियड से ओमेगा निकाल लो और उसके बाद आप y और x component जो भी सवाल में पूछा जाए आप आराम से निकाल सकते हो, तो अपना फाइनल जवाब आ जाएगा ये लास्ट वाला ऑप्शन, ऑप्शन फोर। ठीक है, आगे बढ़े। अब कुछ क्वेश्चन रैंडम जो आए हैं आपके एग्जाम में, थोड़ा इनको देख लेते हैं, क्योंकि आपके डीपीपीस में भी कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस आपको मिल जाएँगे। जैसे कि ये question, identity of identify the function which is periodic motion. अगर आप ध्यान से देखो, आपको थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, ज्यादा नहीं, बट इतना याद रखना भैया, जो लॉग, नेचुरल लॉग होते हैं ये पीरियोडिक नहीं होते हैं, ये एक टाइम के बाद रिपीट नहीं करते। इनका अगर आप ग्राफ भी देखोगे ना, बहुत अजीब सा ग्राफ आपको नजर आएगा कुछ इस तरीके से, है ना। अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ मैं लॉग ले रहा हूँ, है ना, लॉग ओमेगा टी, और यहाँ मैं टाइम रख रहा हूँ, कुछ ऐसा सा ग्राफ। तो ये तो किसी टाइम के बाद रिपीट नहीं हो रहा। देखो साइन कॉस का ग्राफ अपने आप को एक टाइम के बाद रिपीट करता है, देख रहे हो, पीरियोडिक होता है, बट ये तो पीरियोडिक है ही नहीं। Sine omega t plus cos omega t, इनका कॉम्बिनेशन भी तो पीरियोडिक होगा, क्योंकि तो हार्मोनिक फंक्शन है, ये भी हार्मोनिक, ये भी हार्मोनिक, तो ये तो डेफिनेटली सर पीरियोडिक होगा। ई की पावर माइनस ओमेगा टी, इसका ग्राफ जानते हो? ई की पावर माइनस ओमेगा टी का अगर आप ग्राफ बनाओगे, टाइम बढ़ाओगे तो ये कम होता जाएगा, यानी कि अगर मैं पॉजिटिव क्वाड्रेंट में देखूँ तो ये वन से स्टार्ट होगा और ऐसे जाएगा, मतलब पीछे जाओगे तो ये ऐसे भी जा सकता है, है ना। तो ये ई की power minus omega t versus t का ग्राफ है। ई की पावर ओमेगा टी का अगर आप ग्राफ देखोगे वो ऐसे जाता है, ये वन होता है, है ना। तो ये कोई भी ग्राफ आप देख सकते हो टाइम के साथ रिपीट नहीं होता। जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, साइन, कोस, टेन, ये अपना आपको एक टाइम के बाद रिपीट करते हैं।
है ना? आप कह सकते हो सर सिंपल हार्मोनिक मोशन में आप क्या पीरियोडिक चीजें यूज करते हो? मैंने कहा हाँ। फिर आप कहोगे सर आप वहाँ सिर्फ साइन और कॉस की ही बात करते हो, कभी हमने टेन कॉट तो पढ़ा ही नहीं। आपने देखा ना x is equals to A sine omega t, x is equals to A cos omega t, ऐसे ही लिखता हूँ मैं, साइन कॉस ही लेता हूँ मैं, कभी मैंने टेन कॉट क्यों नहीं लिया सर? वो भी तो पीरियोडिक है, क्योंकि उनकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो इन्फिनिटी तक जाती है और हमारे एम्पलीट्यूड इन्फिनिटी तक नहीं हो सकते, हमारे एम्पलीट्यूड छोटे मोटे हो सकते हैं, इन्फिनिटी वाले नहीं हो सकते। इसलिए आप याद रखना कि भाई पूछ सकता है कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ही तो है वो भी, टेन कॉट सेक कोसेक, उनको क्यों नहीं लिया जाता? क्योंकि वो फाइनाइट नहीं है, उनकी वैल्यू बहुत ज्यादा जा सकती है इन्फिनिटी तक, पर साइन और कॉस की मैक्सिमम वैल्यू वन तक जा सकती है, इसलिए उनको लिया जाता है और टेन कॉट वगैरह को नहीं लिया जाता है, ये याद रखना, ठीक है ना। सो ये सिंपल सी बात है, ये तो सिंपल आंसर था, ये आ जाएगा। Okay, average velocity of a particle executing SHM in complete vibration. एक बात याद रखना, अगर आप x की इक्वेशन देख रहे हो तो आप बोलते हो x is equals to A sine omega t, मान लो ये मेरी इक्वेशन x की, तो वेलोसिटी निकालने के लिए आप इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, ठीक है ना। आप dx by D T लिख सकते हो, यहाँ से आ जाएगा a omega और ये आ जाएगा cos omega t। ये अपनी velocity as a time equation आ गई। आप साइन देखो, अगर x की बात करो तो x ऐसे दिखेगा आपको, x की बात करो तो आपका x जो है, आपकी जो पोजीशन है वो हमारी टाइम पे डिपेंड कर रही है, हमारी पोजीशन वो ऐसी चेंज कर रही है, हमारी पोजीशन जो चेंज कर रही है। अब ये पेन चल जाए तो मैं आगे बना दूँ, वन सेकेंड, ओके ठीक है। आज पेन नाराज है, चल नहीं रहा है, रुक रुक के चल रहा है, ठीक है ना, ठंड लग गई है इसको, <laughs> ठीक है, ठंड का मौसम है, पेन का भी मूड नहीं करता कभी कभी चलने का। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ये पोजीशन टाइम का फंक्शन है, तो आप बोलोगे सर ये पोजीशन है as a function of time. इसकी एवरेज वैल्यू सोचो, साइन की एक साइकिल में एवरेज वैल्यू, भाई जितना पॉजिटिव गए उतना नेगेटिव गए। साइन की जो भैया एवरेज वैल्यू होती है ना, मैं एवरेज के लिए ये सिंबल यूज करता हूँ, आपको पता है, साइन ओमेगा टी की जो एवरेज वैल्यू होती है वो जीरो होती है। इवन अगर आप कॉस ओमेगा टी का ग्राफ बनाओगे तो वो ऐसा होता है, कॉस ओमेगा टी का भी अगर आप ग्राफ बनाओगे ना, कॉस ओमेगा टी का टाइम के साथ, वो ऐसा होता है। इसकी भी एक कंप्लीट साइकिल में एवरेज वैल्यू जीरो होती है, चाहे साइन की बात करो या कोसाइन की। अगर आप ध्यान से देखो दोनों की एवरेज वैल्यू जीरो ही होती है कंप्लीट साइकिल में, आपने सीखा होगा। तो अगर आप ध्यान से देखो, आपसे मैं एवरेज पोजीशन पूछूँ तो वो भी जीरो आएगा, और अगर एवरेज वेलोसिटी पूछूँ एक साइकिल में तो वो भी जीरो आएगी, क्योंकि एवरेज पोजीशन साइन का average zero, average velocity cos का एवरेज जीरो, सर दोनों ही आंसर जीरो होंगे। अब यहाँ हमसे पूछ रहे हैं भैया एवरेज वेलोसिटी, तो आपका आंसर कितना आएगा बोलो, जीरो आएगा। एक कंप्लीट ऑसिलेशन में आपकी जो एवरेज वेलोसिटी है कंप्लीट वाइब्रेशन में वो जीरो होगी, ठीक है ना, आया समझ में। अगले सवाल पे चलते हैं, 2018 का ये सवाल है, एक बार इस पे चर्चा करते हैं। ये सवाल क्या है, A pendulum is hung from the sufficiently high building, बहुत लंबी लेंथ है, मतलब यहाँ हम इसको एसएचएम ले सकते हैं। मैंने कहा था हम एक पेंडुलम को एसएचएम कब ले सकते हैं, जब वो छोटे-छोटे एंगल पे जाए, या फिर जो लेंथ हो वो बहुत बड़ी हो। पेंडुलम की लेंथ बड़ी होगी तो छोटे-छोटे एंगल पे जाएगा, लीनियर एसएचएम होगा।
ठीक है ना। यहाँ उसने बोला acceleration of the bob is इतना at a distance 5 metre from the mean position, तो टाइम पीरियड निकालो। अरे यार ये तो इतना सिंपल है, आपको एक्सेलरेशन दे दिया और एक्स की वैल्यू दे दी, बोलो, है ना। एक्स आपको दे दिया 5 और एक्सेलरेशन दे दिया ये। आपको सर सिंपल है, इसमें क्या है, एक्सेलरेशन होता है minus omega square x, minus को हटा दो क्योंकि हमें तो ओमेगा की वैल्यू निकालनी है। ये आ जाएगा सर 20, ये आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर, ये आ जाएगा 5, तो सर ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा 4, तो ओमेगा की वैल्यू जो आएगी अपनी आएगी 2 रेडियन पर सेकेंड। अपना जो ओमेगा आ गया वो कितना आ गया बोलो, आराम से तसल्ली से देखो, 2 रेडियन पर सेकेंड आ गया। सर ये तो बहुत सिंपल है, 2 रेडियन पर सेकेंड आ गया, ये तो बहुत सिंपल है। तो यहाँ से क्या टाइम पीरियड निकालने में कोई प्रॉब्लम है? नहीं sir, 2 pi by omega यानी कि पाई आ जाएगा क्योंकि ओमेगा अपना 2 है। तो क्या कोई आंसर मैच करता है? बिल्कुल करता है सर, इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो सेकंड ऑप्शन आएगा। देख सकते हो बहुत सिंपल, बहुत सिंपल सवाल था ये, है ना। सो, आज की चर्चा, आज का लेक्चर यही समाप्त करते हैं। मुझे लगता है काफी चीजें हमने सीखी हैं। आज मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट रिलेशन सिखाया है, जैसे कि मैंने आपको रिलेशन सिखाया है v is equals to A square minus X square और ये ओमेगा। और मैंने आप लोगों को सिखाया है क्या कि मैक्सिमम एक्सेलरेशन जो होता है वो होता है omega square A. Maximum velocity हम यहाँ से निकाल सकते हैं ऊपर से, वो होती है ओमेगा ए, है ना। टाइम पीरियड का फॉर्मूला, एक्स का फॉर्मूला, ये सारी चीजें मैंने सिखाई हैं। आज का पूरा लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ये क्रूशियल फॉर्मूलाज हैं जो आज के लेक्चर में आपने देखा था बार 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 इस्तेमाल हो रहे थे, है ना। और आप लोगों को याद है ओमेगा इसमें स्प्रिंग मास सिस्टम में रूट के बाई एम होता है। टाइम पीरियड का फॉर्मूला आप जानते हो 2 पाई बाई ओमेगा, तो 2 पाई एम बाई के। ये अभी हम स्प्रिंग मास सिस्टम की बात कर रहे हैं, कोई और सिस्टम आएगा तो बदल भी जा सकता है। पेंडुलम के लिए ये आंसर नहीं आएगा ओमेगा का, पेंडुलम के लिए कुछ अलग आएगा टाइम पीरियड और ये वो भी हम सीखेंगे, बट अभी के लिए आप लोगों को ये याद रखने हैं। ये कुछ जनरल फॉर्मूला या कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। रिकैप में तो यही है बच्चे, आप लोगों को जो मैंने स्टार्टिंग से पढ़ाया था, सबसे पहले मैंने आपको डिफरेंस दिया था कि क्या ऑसिलेशन में और पीरियोडिक फंक्शन में होता है। पीरियोडिक फंक्शन सारे ऑसिलेटरी नहीं होते, बट सारे ऑसिलेशंस पीरियोडिक होते हैं, ये याद रखना है। उसके बाद सिंपल हार्मोनिक स्पेशल ऑसिलेशन है जहां टाइम पीरियड एम्पलीट्यूड पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करता, जो मर्जी एम्पलीट्यूड कर लो टाइम पीरियड उस पर डिपेंड नहीं करता। फिर हम लोगों ने और क्या डिस्कशन किया, फिर हम लोगों ने स्प्रिंग मास सिस्टम किया जिसमें मैंने ये सारे फॉर्मूलाज आपको डिराइव कराए हैं। तो बहुत जरूरी है क्वेश्चंस, क्वेश्चन बाबा क्वेश्चन, जितने डिवाइस करोगे जितने क्वेश्चन करोगे उतना ही अच्छा आपके लिए। सो जो डीपीपी दी है सीरियसली लेना, उसके क्वेश्चन बहुत सीरियसली आप लोग अटेंड करना, एंड I hope अगर आप अच्छे से करोगे तो आप कर लोगे, ये चैप्टर ज्यादा मुश्किल आपके लिए होगा नहीं, ठीक है ना। सो अब इस लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं। मैं आप लोगों से फिर मिलूंगा दोबारा से, आप लोगों के साथ आऊंगा अगले लेक्चर को लेके, पर तब तक मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं आप चीजों को रिवाइज जरूर करो। सो अब अलविदा चाहूंगा आप लोगों से, फिर मिलता हूं। Bye everyone, take care, see you soon.